हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स, आज होने वाली आपकी रीट के एग्जाम की बाल विकास और शिक्षा शास्त्र की क्लास नंबर फर्स्ट। देखिए, जो आपका रीट का एग्जाम होगा और उसमें आपके बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के क्वेश्चन आएंगे, आपके टोटल तीस क्वेश्चन आएंगे, चाहे आपका लेवल फर्स्ट हो चाहे आपका लेवल सेकंड हो, दोनों में तो तीस क्वेश्चन आपके बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के बारे में आपके पूछे जाएंगे। तो तीस क्वेश्चन को आपको कहां से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्या क्वेश्चन का स्टैंडर्ड रहता है, वो आज की वीडियो के थ्रू मैं आपको बता दूंगा। कोशिश करना पूरे तीस में से तीस नंबर आप लोग अपने रीट के एग्जाम में लेकर आओ, क्योंकि अगर मैं आपको बताऊं जो दो हज़ार इक्कीस के अंदर रीट का एग्जाम हुआ था और जो उसके अंदर बाल विकास और शिक्षा शास्त्र पूछा गया था, अगर लेवल वन की बात करूं तो दो तीन क्वेश्चन को छोड़कर लगभग सभी वो क्वेश्चन आ गए थे जो मैंने अपने नोट्स दिए थे रीट्स के, रीट के और जो क्लास कराई थी। उसी तरीके से लेवल टू के नोट्स नहीं बना पाया था, लेकिन बाल विकास और शिक्षा शास्त्र दोनों का सिलेबस सेम होता है तो वो भी मैंने दिए थे और उसके अंदर भी दो तीन क्वेश्चन ही थे, शायद मेरे ख्याल से दो ही थे, वरना सारा क्वेश्चन आपका नोट्स और वीडियो से देखने को मिल गया था, क्योंकि दोनों का सिलेबस ऑलमोस्ट कॉमन होता है और क्वेश्चन का स्टैंडर्ड भी लगभग समान देखने को मिलता है। थोड़ा बहुत कभी क्वेश्चन लेवल टू के बढ़ जाते हैं। तो इस बार कोशिश करना है जो दो तीन नंबर पिछली बार कटे थे इस बार ये भी ना कटने पाए और आपका पूरा तीस में से तीस का स्कोर बने बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के अंदर। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हुए वो आपको कराऊंगा, उससे एक आपको एक आइडिया लग जाएगा कि भाई आपके रीट के एग्जाम में बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और किस कैसा आपको तैयारी करनी है, कहां से चीजें पढ़नी है। साथ ही साथ आज आप लोगों का एक टेस्ट भी हो जाएगा, आज आपका एक टेस्ट भी हो जाएगा। देखते हैं आज के टेस्ट के अंदर कौन बच्चा स्कोर करता है, आपको अपना एक लेवल भी पता चल जाएगा। तो चलिए क्लास शुरू कर लेते हैं आज की बाल विकास और शिक्षा शास्त्र की आपकी पहली नंबर की क्लास की, जिसके बारे में आपको पता लगेगा कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या स्टैंडर्ड रहता है क्वेश्चन का और क्या चीज आपको पढ़नी है, ताकि पूरे में से पूरे नंबर आप लोग लेकर आए। देखिए रीट के एग्जाम में अगर मैं आपको बात करूं एक सौ चालीस प्लस का टारगेट लेने की बात मैं कह रहा हूं आपसे, एक सौ चालीस प्लस के टारगेट की बात मैं आपसे इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर आपको खाली पास होना है या सौ तक नंबर लेकर आने, सौ एक सौ दस तक, तो जो मेरी रीट की बुक आ रही है वो ले लेना और जो वीडियो पहले जो डली हुई है उनको देख लेना, आपके इजीली आ जाएंगे। लेकिन मैं फोकस एक सौ चालीस प्लस पर कर रहा हूं, ये स्कोर आप लोग लेकर आइए, इसका बेनिफिट आपको आगे नहीं मिलेगा। अब अब तो आपका सिर्फ एक पात्रता परीक्षा बन गया है, आगे मेन एग्जाम निकलेगा उससे आपकी कट ऑफ बनेगी। लेकिन अगर आपने यहां पर अच्छा परफॉर्मेंस दी तो वहां ये आपको बिल्कुल हेल्प करेगा, ठीक है। तो ये मैंने एक जानकारी दी कि इतना स्कोर आप लोग फिर से लेकर आइए। अब इसमें नेगेटिव एंगल में ढूंढना कि सर लीक हो गया था इसलिए बाहर आ गए थे, आप लोग मेहनत करोगे तो आ भी सकते हैं। उसके अलावा अगर मैं बात करूं रीट की बुक की, तो देखिए अगर मैं बात करूं रीट की बुक, तो रीट की बुक आपको देखने को मिल जाएगी मेरी 5 मई के करीब, क्योंकि अगर आपको ध्यान हो पिछली बार जो रीट का एग्जाम हुआ था पिछले साल, उसमें मैंने सिर्फ लेवल फर्स्ट के नोट्स आपको बनाए थे, सभी सब्जेक्ट के नोट्स बनाए थे और उसी में से लगभग 110 तक का मटेरियल देखने को मिल गया था जब मैंने मैच करा था। वीडियो भी ऑलरेडी यूट्यूब पर डाली हुई है, आप लोग जाके देख भी सकते हो उसको, ठीक है। पेपर भी वैसे थोड़ा हल्का आया था पिछली बार का 2021 का अगर मैं बात करूं तो, तो लेवल टू का नहीं बन पाए थे टाइम की वजह से, लेकिन अब मेरे पास ऑलरेडी काफी टाइम था जब ये एग्जाम हो गया था उसके बाद, तो लेवल टू के भी बनाए, चाहे सोशल साइंस हो चाहे आपका मैथ साइंस हो। तो कई महीनों की मेहनत के बाद वो आखिरकार तैयार भी हो गए, बस उनका टाइपिंग का काम चल रहा है और वो मेरे ख्याल से पांच मई तक फिनिश होकर फिर मैं आपको दे दूंगा। तो रीट के एग्जाम के लिए जो मेरी वाली बुक आ रही है इनको देख लेना, प्लस जितनी मेरी यूट्यूब पर वीडियो है, ये दो चीजें फॉलो कर लेना रीट के एग्जाम में हंड्रेड प्लस तो आपके इजीली आ जाएंगे। इन दो चीजों से आपके इजीली हंड्रेड प्लस का स्कोर आप लोग रीट के एग्जाम में ला सकते हो। लेकिन मेरी तमन्ना है जो मैंने आपको बता दी, इतना स्कोर इतना टारगेट आप लोग लेकर चलिए, क्योंकि आज की डेट में इतना कंपटीशन है तो इससे बात नहीं बनने वाली, ठीक है। तो ये पांच मई के आसपास आ जाएगी, तो इस बुक से आपका पूरा जो मोस्टली आपका सिलेबस होता है वो आपका कवर हो जाएगा। इसके अंदर राजस्थान बोर्ड की किताबों का कंटेंट मिल जाएगा, एनसीईआरटी भी मिल जाएगी और जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग चैप्टर है वो सभी आपको मिल जाएंगे। तो पांच मई को मैं एक वीडियो बनाकर डाल दूंगा अपने यूट्यूब चैनल पर, उसके माध्यम से आपको पता लग जाएगा ये बुक आपको कैसे मिलेगी, ठीक है। इस बार नोट्स नहीं दूंगा मैं आपको, जैसे लेवल वन के पिछली बार नोट्स नहीं दिए तो नोट्स की जगह बुक आपको मिलेगी इस बार, जो हार्ड कॉपी में बनकर मिलती है, ठीक है। चाहे आपका लेवल फर्स्ट हो चाहे लेवल सेकंड हो। लेवल फर्स्ट वाले भी बच्चे अभी रुक जाना, पांच मई तक रुक जाना, अभी नोट्स मत लेना, अपडेटेड नोट्स आपको मिल जाएंगे, यानी बुक की फॉर्म में पांच मई को आपको मिलेंगे, बस आपके लिए काफी रहेगा। और जो लोग नए आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि रीट के जो अगर आप कहोगे कोई नोटिफिकेशन एग्जाम का नहीं आया तो सारे चैप्टर की तैयारी मैं आपके यूट्यूब पर भी कराऊंगा, वरना पहले भी मैंने वीडियो डाली हुई है, ठीक है। जैसे आज आपकी सीडीपी हो गई, फिर उसके बाद ईवीएस कराऊंगा, सोशल साइंस और साइंस तक जितना मुझसे कवर होगा वो कराऊंगा, हिंदी इंग्लिश भी आपको कराऊंगा, मैथ्स भी, ठीक है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक एंड शेयर तो बिना कहे आप लोग कर ही देते हो। तो चलिए फ्रेंड्स अब स्टार्ट कर लेते हैं आज की क्लास को, बाल विकास और शिक्षा शास्त्र को, और साथ के साथ बताना आपका कितना स्कोर हुआ है आज की वीडियो के अंदर, ठीक। वीडियो के एंड में देखता हूं कौन बच्चा आज की क्लास में टॉप करता है। चलिए पढ़ते हैं आपका अब पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है, तो पहला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, मैं थोड़ा साइड में हट जाता हूं, ठीक है। ये बिल्कुल क्वेश्चन थोड़ा सा एक बात कहूं ना, स्मार्ट बोर्ड पर मुझे मजा भी नहीं आ रहा है उतना जितना मोबाइल पर आता है, क्यों मेरे साथ प्रॉब्लम ये भी है, मेरी जॉब भी होती है, तो जॉब के बाद जैसे कभी आ, कपड़े सही नहीं पहने, मुंह नहीं धुला, तो आकर अपना टैब पर आकर पढ़ा दिया करता था। इसमें बहुत तामझाम होता है, तो मैं दोनों चीजें कंबाइंड लेकर चलूंगा, स्मार्ट बोर्ड पर भी होगी और जैसे पहले क्लास लेता था, क्योंकि आपको सिर्फ कंटेंट से जो आपका मतलब होना चाहिए और कंटेंट आपको दोनों जगह सेम मिलता है, ठीक है। मेरी थोड़ी सहूलियत हो जाएगी, तो ज्यादा मटेरियल मैं आपको दे पाऊंगा, ठीक। इसमें बहुत झंझट होती है यार। देखो पहला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, तो पहला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, इसको देखिए पहले क्वेश्चन को कि शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009, यहां पर बात हो रही है आरटीई की, यानी राइट टू एजुकेशन की यहां पर बात हो रही है कि राइट टू एजुकेशन 2009 के अकॉर्डिंग शिक्षक के लिए प्रति सप्ताह न्यूनतम कार्य घंटों की संख्या कितनी है। कितना सिंपल क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया है, 30 है, 56 है, 45 है या 70 है। देखिए अगर मैं बात करूं राइट टू एजुकेशन की, ये आपके सिलेबस में ये वाला आपका चैप्टर गिवन है। लेवल फर्स्ट में भी यहां से क्वेश्चन पूछा गया था, लेवल सेकंड में भी क्वेश्चन पूछा गया है और लेवल सेकंड में मेरे ख्याल से दो क्वेश्चन पूछे गए थे और लेवल फर्स्ट में भी आता है। बड़ा महत्वपूर्ण चैप्टर है, एक नंबर तो कंफर्म आपके एग्जाम में आएगा, दो भी पूछे जा सकते हैं, ठीक। तो इसके ऊपर मैं डिटेल में मैंने वीडियो बनाई हुई है, उसको जाकर देख लेना। जितनी इसके अंदर महत्वपूर्ण धारा है, जो जो जानकारी आपको पता होनी चाहिए वो सब डाला हुआ है, ठीक। जैसे राइट टू एजुकेशन की मोटी मोटी बात करें तो सन 2002 के अंदर एक अमेंडमेंट हुआ था और उस अमेंडमेंट था वो 86 अमेंडमेंट हुआ था। उसके आर्टिकल 21 के अकॉर्डिंग ये वाली बात कही गई थी कि जो 6 साल से लेकर 14 साल तक के बच्चे हैं उनको फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन की बात कही गई थी, यानी उनको मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा की बात कही गई थी, मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा की बात कही गई थी राइट टू एजुकेशन के अकॉर्डिंग, ठीक। ये वाली बात उसके अंदर कही गई थी। तो उसके अंदर ही राइट टू एजुकेशन के अंदर ही सारी चीज बताई गई है। इसका सबसे बड़ा महत्वपूर्ण चैप्टर है इसका चैप्टर नंबर 4। जब आप लोग इसका चैप्टर नंबर 4 पढ़ोगे, ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण चैप्टर है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है। इसमें टीचर की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है वो दिया गया है। जैसे एक बार रीट में क्वेश्चन पूछ लिया था कि शिक्षक को किन के अंदर नहीं लगा सकता, गैर शैक्षणिक काम में नहीं लगाया जा सकता, जैसे जनगणना में उसको लगा सकते हैं, ठीक है। और बताओ कमेंट बॉक्स में दो और ऑप्शन है, अगर मैं ये बता दूंगा तो आपका क्या बचेगा, ठीक है। कमेंट आपका देखता हूं किसके अंदर नहीं लगाया जा सकता, ऐसा क्वेश्चन पूछ लेगा। टीचर स्टूडेंट का रेशियो पूछ लेगा, वो भी रेशियो भी बताओ कितना होता है, प्राइमरी का कितना होता है, अपर प्राइमरी का कितना होता है, 200 प्लस पर कितना होता है, रेशियो आप लोग बताइए, ठीक है। और सबसे महत्वपूर्ण जो इसके अंदर धाराएं होती है, ये धाराएं बड़ी महत्वपूर्ण होती है। इन धाराओं के अंदर ही बहुत चीज आपको दी होती है जो आपके एग्जाम में पूछी जाएगी, रीट के एग्जाम में। तो अपने आप में ही एक बहुत बड़ा चैप्टर हो जाता है राइट टू एजुकेशन का। इसके ऊपर डिटेल में मैंने वीडियो यूट्यूब पर डाली हुई है, आप लोग देख लेना। जितनी भी आपके क्वेश्चन है, डाउट है, वो सब उससे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि बड़ा चैप्टर है, वरना बुक में तो आपको मिलेगा ही। तो जो शिक्षकों के लिए न्यूनतम कार्य घंटों की संख्या निर्धारित करी गई है वो करी गई है 45, 45 की गई है। तो आंसर आपका थर्ड आंसर सही हो जाएगा। लेकिन अगर आप लोग मेरी वो वीडियो देख लेते हो राइट टू एजुकेशन की, उससे आपके मोस्टली जो भी चीजें रहेगी, कंसेप्ट रहेंगे, वो आपके क्लियर हो जाएंगे, ठीक। तो राइट टू एजुकेशन समझिए कितना महत्वपूर्ण है, चाहे आपका लेवल फर्स्ट हो चाहे आपका लेवल सेकंड हो। चलिए बढ़ते हैं अब आपके दूसरे क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है, देखो आपने आंसर बताया भी है नहीं बताया, एक बार आपका आंसर चेक कर लेता हूं।
ठीक है जी। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, क्वेश्चन नंबर सेकंड। अब इसको पढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड आपको क्या दिया हुआ है। ठीक, क्वेश्चन नंबर सेकंड दिया गया है कि एक स्कूल के प्रधानाचार्य द्वारा विद्यार्थियों की विभिन्न संवेगात्मक समस्याओं के कारण को पहचानने व उन्हें दूर करने हेतु कौन सा अनुसंधान किया जाता है? क्रियात्मक अनुसंधान, गुणात्मक अनुसंधान, ऐतिहासिक अनुसंधान, वर्णनात्मक अनुसंधान। बताइए सही आंसर क्या होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर मैं कहूं रीट के एग्जाम में एक नंबर का आएगा, कंफर्म आएगा एक नंबर का, एक से दो नंबर भी हो सकता है, लेकिन एक नंबर का कंफर्म आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। बताओ इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। ठीक है, तब तक मैं देखता हूं आपने क्या लगाया। आपातकाल में पूरा बताओ, तीन पॉइंट है, उन तीन पॉइंट को छोड़कर नहीं लगाया जा, लगाया जा सकता शिक्षण को किसी कार्य के अंदर। ठीक, इन्होंने खाली लिखा है पोलियो कैंपेन में नहीं लगा सकता। हाँ बिल्कुल सही, उसमें नहीं लगाया जा सकता, लेकिन किन तीन चीजों में लगाया जा सकता, लगाई जा सकती है टीचर की ड्यूटी, वो आप लोग मुझे बताइए, ताकि पता तो लगे कि भाई आपका कितना लेवल है। ठीक, देखिए अब इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना आप लोग। पहली बात हो रही है कि एक स्कूल का कोई प्रिंसिपल है तो स्टूडेंट की स्वयंगात्मक समस्याओं का कारण का पता लगाता है। स्वयंगात्मक समस्याएं कौन कौन सी होती है पहले तो जान लीजिए। स्वयंगात्मक समस्याएं जिनसे आप लोग भी गुजर रहे हो, जैसे चिंता हो गया, ठीक है, या डर हो गया, कोई फोबिया हो गया, ये सब क्या होती है, स्वयंगात्मक समस्या होती है। इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू आप लोग समझना। जैसे मान लीजिए जब आप लोग स्कूल के अंदर थे तो आपने देखा होगा, इनफैक्ट आप में से भी कोई ऐसा बच्चा होगा जिसे दूसरे उसके दोस्त यार चिढ़ाते थे, कोई मोटू कहता था, ठीक है, कोई एंडा वेंडा, कुछ भी, मतलब अलग अलग नामों से चिढ़ाता था। तो बच्चा गुस्से में आकर घर पर आया, बैग फेंक दिया, मम्मी से कहा कि मैं कल से स्कूल नहीं जाऊंगा, मुझे ऐसे ऐसे वो लोग चिढ़ाते हैं, ठीक है, मुझे परेशान करते हैं। तो उसकी मम्मी ने जैसे तैसे समझाकर उसको भेज दिया। अगले दिन बच्चों ने फिर उसके साथ ये करा, तो बच्चे में क्या आ जाएगी, बच्चे में डर की भावना आ जाएगी, रोज रोज उसके अंदर एक हीन भावना आती जाएगी। तो जो उसकी स्वयंगात्मक समस्या है वो डेली दिन पर दिन बढ़ती जाएगी अगर उसको डायग्नोस नहीं करा, अगर उसको पहचाना नहीं। तो क्वेश्चन आपसे ये पूछा है कि स्कूल के प्रिंसिपल द्वारा जो बच्चे की विभिन्न संवेगात्मक समस्या है, चाहे उसकी चिंता हो चाहे उसका डर हो, जैसा आप लोगों को भी चिंता है भाई जॉब कैसे मिलेगी जल्दी, ठीक है, वरना हमारी शादी वगैरह कैसे होगी, तो इनके कारणों को पहचानने और उनको दूर करने के लिए कौन सा अनुसंधान सबसे बेस्ट होता है, तो होता है आपका एक्शन रिसर्च, क्रियात्मक अनुसंधान। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, लगा लो इसके ऊपर, आपके एग्जाम में जरूर आएगा। क्रियात्मक अनुसंधान बेसिकली क्या होता है, सिंपल सा समझना, जो वर्ड में बोलने वाला उनके ऊपर ध्यान देना, ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। क्रियात्मक अनुसंधान एक ऐसा संसाधन अनुसंधान होता है, क्रियात्मक अनुसंधान एक ऐसा अनुसंधान होता है जिसमें किसी भी समस्या का तत्कालीन समाधान किया जा सकता है और सिर्फ स्कूल के अंदर ही समस्या का समाधान किया जा सकता है। ठीक है, वो कैसे देखिए, मान लीजिए कोई स्कूल है, स्कूल के अंदर किसी भी तरीके की कोई समस्या आई, जैसा आप लोग मेरी वीडियो देख रहे हो तो अभी हमारी क्लास चल रही है, तो वीडियो में मान लीजिए आपको किसी बच्चे की दिक्कत आई कि सर ये मुझे दिक्कत आ रही है, क्वेश्चन मुझे समझ में नहीं आया, तो साइड में मैं कमेंट को चेक कर रहा हूं, तो मैंने आपका साइड में कमेंट चेक करा और कमेंट चेक करने के बाद ही मैंने आपका समाधान कर दिया, आंसर दे दिया। तो ये क्या समाधान हुआ, ये आपका क्रियात्मक अनुसंधान हो गया।
यानी किसी भी समस्या का तत्कालीन समाधान क्या करा जा सके, वही होता है आपका क्रियात्मक अनुसंधान। बेसिकली आपको ये जानना जरूरी है, ये जो अनुसंधान होता है ये सिर्फ स्कूल के अंदर होता है, सिर्फ स्कूल के अंदर होता है, बाहरी और किसी भी फैक्टर का इसके ऊपर कोई भी असर नहीं पड़ता। और जब स्कूल के अंदर होता है तो इस किसके माध्यम से होता है, या तो टीचर करेगा या प्रिंसिपल करेगा या स्कूल की कमेटी करेगी, जो भी करेंगे स्कूल की फैकल्टी करेगी। तो क्रियात्मक अनुसंधान बेसिकली आप लोग समझ गए कि एक ऐसा अनुसंधान जो स्कूल के अंदर स्कूल की फैकल्टी द्वारा किया जाता है ताकि बच्चे की जो समस्या होती है उनका ज्यादा से जल्दी से जल्द समाधान किया जा सके, ये एक ऐसा वो शोध होता है। तो आंसर इसमें फर्स्ट आंसर आप लोगों का सही हो जाएगा। I hope आप लोग इसको समझ गए होंगे, इतना ही जानना इसके लिए जरूरी है, ठीक है। लेवल फर्स्ट में पूछ लिया था स्टीफन कोरे का संबंध किससे है, तो आपका क्रिया जो आपका एक्शन रिसर्च है इससे आपका संबंध होता है, ठीक है। स्टीफन कोरे याद रखना है, जो बात मैंने इसके बारे में बताई वो ध्यान रखना है, बस आपके लिए इतना काफी रहेगा, ठीक। चलिए आगे देखते हैं, ज्यादा मतलब किताबी लैंग्वेज में नहीं पढ़ना, बहुत ही इजी लैंग्वेज में आपको चीजें पढ़नी है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या क्वेश्चन आपके सामने अगला दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत परिणामों द्वारा सीखने, ठीक है, कौन सा सिद्धांत, एक सेकंड, कौन सा सिद्धांत परिणामों द्वारा सीखने से संबंधित होता है। देखिए आपके सिलेबस में एक बड़ा महत्वपूर्ण चैप्टर है जिसका नाम है अधिगम, लर्निंग, जिसका नाम है अधिगम यानी लर्निंग, चाहे आपका लेवल फर्स्ट हो चाहे लेवल सेकंड हो। अधिगम क्या होता है, अधिगम को प्रभावित करने वाले कौन से कारक होते हैं, इसकी विशेषता क्या होती है, अधिगम के जो जो महत्वपूर्ण सिद्धांत है, जो जो महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिक है, उनको आपको पढ़ना है। मान कर चलिए कम से कम आपके तीन से लेकर चार नंबर आपके एग्जाम में जरूर दिलाएगा जो आपका अधिगम वाले वाला चैप्टर होता है, ठीक है। चाहे इसमें आपका थोर्नडाइक पूछ ले, पावलो पूछ ले, स्किनर पूछ ले, जैसे पूछ ले परिणामों द्वारा सीखने से संबंधित कौन सा होता है, तो ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी यानी क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत होता है। तो इस थ्योरी को आपको डिटेल में पढ़ना है जो आपकी स्किनर साहब ने दी है, ठीक है। इनसाइट थ्योरी ऑफ लर्निंग आपको पढ़नी है, क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी पढ़नी है, संज्ञानात्मक आपको पढ़ना है। इन सभी थ्योरी के ऊपर मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, आप लोग उनको जाकर देख लेना, आपके सभी सिद्धांत क्लियर हो जाएंगे। क्योंकि मानकर चले तीन चार नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, बड़े बेसिक पूछे जाते हैं, ज्यादा डिटेल में नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। तो उनको जरूर पढ़ लेना आप लोग जितने महत्वपूर्ण सिद्धांत है, मैंने ऑलरेडी पहले ही डाले हुए हैं सभी महत्वपूर्ण सिद्धांत मनोवैज्ञानिकों के, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है और बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि जब हम वर्तमान स्कीमा, ये आपको दिया हुआ है, जब हम वर्तमान स्कीमा का प्रयोग बाह्य जगत के विश्लेषण हेतु करते हैं तब उसे क्या कहा जाता है? आत्मसातकरण, एसिमिलेशन, संबंध, अनुकूलन यानी एडेप्टेशन, संतुलन यानी साम्य धारण या इक्विलिब्रेशन। बताइए सही आंसर आपका इनमें से क्या हो जाएगा, ठीक है, बताइए। बड़ा अच्छा और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग दीजिए क्या हो जाएगा सही आंसर।
देखिए ये क्वेश्चन बेसिकली लिया हुआ है आपका जो जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत से संबंधित है। जीन पियाजे के ऊपर भी ऑलरेडी मैं एक डिटेल में वीडियो बना चुका हूं, जाकर देख लेना पियाजे ने सिद्धांत के अंदर क्या बात कही थी, कैसी जो इन्होंने अपनी चार अवस्था बताई थी उनके अंदर क्या वाली बात कही गई थी, उसको जरूर पढ़ना। तो जीन पियाजे साहब ने ये आपके कंसेप्ट दिए थे, जो आपका कंसेप्ट है एक स्कीमा। पहले तो देखो स्कीमा होता क्या है, पहले तो आप लोग देखिए कि स्कीमा होता क्या है, इसको देखिए जरा। स्कीमा क्या होता है, जैसे हमारा माइंड होता है तो हमारे माइंड के अंदर पहले से कुछ इंफॉर्मेशन पहले से स्टोर होती है। जैसे भाई आप लोगों को किसी ने बताया कि भाई यूट्यूब पर सचिन सर पढ़ाते हैं टीचिंग एग्जाम के लिए और अच्छा पढ़ाते हैं, ठीक है, और जो वो नोट्स देते हैं, किताब देते हैं, बेस्ट देते हैं, और थोड़ी बहुत जानकारी आपको दी, आपने कहा अच्छा ऐसी बात है, तो यूट्यूब पर गए, यूट्यूब पर आपने सर्च करा SACHIN ACADEMY, मेरा नाम डाला, ठीक है, तो मैं आ गया। फिर आप लोगों ने देखा मेरा पढ़ाने का तरीका देखा, पढ़ाने के तरीके के साथ साथ आपने मुझे भी देखा कि यार ये तो सही दिख रहे, स्मार्ट दिख रहे, डोले वोले दिख रहे, ठीक है। तो कुछ इंफॉर्मेशन आपके माइंड में पहले से स्टोर थी, ठीक है, और उन्हीं इंफॉर्मेशन का यूज करके, उन्हीं इंफॉर्मेशन का यूज करके आपने किसी चीज के प्रति अपना एक दृष्टिकोण बना लिया, एक कंसेप्ट बना लिया कि भाई ये सचिन सर है, ऐसे दिखते हैं, ऐसे पढ़ाते हैं, ये चीज देते हैं। तो इस तरीके से आपने किसी चीज के प्रति एक कंसेप्ट अपना एक बना लिया, ठीक है। तो यही होता है आपका स्कीमा, जो पहले से इंफॉर्मेशन होती है उसके बेस पर जब किसी कंसेप्ट को हम बना लेते हैं। इसको यहां तक आप लोग समझ गए। देखिए जैसे रीट के बारे में थोड़ी बहुत आपको जानकारी है, जब आप लोग डिटेल में करते चले जाओगे तो सब जानकारी आपको पता लग जाती है, ठीक। स्कीमा हो गया आपका। तो इसके अगर आंसर की बात करूं तो आंसर हो जाएगा इसमें आत्मसातकरण हो जाएगा। क्या हो जाएगा आंसर आपका? आत्मसातकरण हो जाएगा। आत्मसातकरण का मतलब होता है पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान से जोड़ना। जो प्रीवियस नॉलेज जो होती है, पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान से जोड़ना, प्रीवियस नॉलेज को नए ज्ञान के साथ जोड़ा जाता है। जैसे का प्रीवियस नॉलेज थी, जैसे मेरे बारे में किसी बच्चों ने आपको बताया होगा, आपके यार दोस्त ने बताया होगा, उसको फिर आपने जो चीज खुद ऑब्जर्व करी उससे आपने कनेक्ट करा, तो आंसर क्या हो जाएगा? एसिमिलेशन, आत्मसातकरण आपका इसके अंदर आंसर सही हो जाएगा, पहला आंसर आपका सही हो जाएगा। बेसिकली जीन पियाजे के ये कंसेप्ट है, एक तो होता है एसिमिलेशन, एक होता है आपका अकोमोडेशन, ठीक है, आत्मसातकरण और एक समायोजन, ठीक, अकोमोडेशन होता है, एसिमिलेशन और अकोमोडेशन। देखो इसमें क्या होता है, पूर्व ज्ञान के साथ नए ज्ञान को जोड़ा जाता है, लेकिन समायोजन में, अकोमोडेशन में क्या होता है, इसमें जो ज्ञान होता है उसको संशोधित करके, उसको क्या करके, संशोधित करके वातावरण के साथ तालमेल बैठाया जाता है। जैसे इसमें क्या था जीन पियाजे की जब मैंने आपको थ्योरी बताई थी, जैसे मान लीजिए किसी बच्चे ने पहले कोई कैट देखी, बिल्ली देखी, उसने देखा यार बिल्ली के चार टांगे हैं, ठीक है, मूछे इसके आई हुई है, मियाऊ मियाऊ करती है, इस तरीके से बिल्ली देखी। लेकिन कुछ दिनों के बाद बच्चे ने ब्लैक की जगह यहां पर तो देखी पहले ब्लैक, कुछ दिन बाद देखी एक व्हाइट कलर की बिल्ली देखी, तो बच्चे ना फिर कंफ्यूज हो गया, बच्चे ने कहा यार ये भी चार टांग वाली है, इसकी भी मूछ और म्याऊं म्याऊं कर रही है। तो उसने क्या काम करा, पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान के साथ जोड़ दिया, ठीक है, कि बिल्ली ब्लैक भी हो सकती है, व्हाइट भी हो सकती है। लेकिन उसके बाद कुछ दिनों के बाद बच्चों को मिल गया एक डॉग, बच्चों को क्या मिल गया, एक डॉग मिल गया। तो बच्चे ने देखा यार इसकी भी चार टांगे, इसकी भी पूंछ है, ठीक है, और लेकिन ये म्याऊं म्याऊं नहीं कर रहा है, ये भौं भौं कर रहा है। तो बच्चे ने क्या काम करा, जो उसकी नॉलेज थी, जो उसका ज्ञान था, उसमें संशोधन करा और वातावरण के साथ तालमेल बैठा है कि भाई जरूरी नहीं है जिसकी चार टांगे होगी, पूंछ होगी, मूछ होगी, वो बिल्ली होगी, ठीक है, वो कुत्ता भी हो सकता है, बिल्ली भी हो सकती है, कोई भी जानवर हो, सक, हो सकता है चार टांग वाला। तो एसिमिलेशन और एकोमोडेशन दोनों को आप समझ गए। और इन्हीं के बीच की जो प्रक्रिया होती है उसको कहा जाता है इक्विलिब्रियम, संतुलन कहा जाता है। जब इन दोनों प्रक्रियाओं के बीच का जो ये संतुलन होता है, तालमेल होता है, इसको कहा जाता है आपका इक्विलिब्रियम कहा जाता है, ठीक है। एडेप्टेशन की ही ये दोनों प्रक्रिया है, ये दोनों भाग किसके है, ये दोनों प्रक्रिया एडेप्टेशन की है, एसिमिलेशन और एकोमोडेशन। ये जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत की बड़ी महत्वपूर्ण थ्योरी है, एक नंबर आपके एग्जाम में जरूर आपको दिला देगी, तो इसको जरूर आप लोग अच्छे से देख लेना। यूट्यूब पर मैंने डिटेल में वीडियो बनाई हुई है इसके ऊपर, ठीक है। I hope आप लोग इसको समझ गए होंगे, थोड़ा बड़ा था क्वेश्चन। तो चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है, आवाज उसकी धीमी कर, इतना ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया है। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्षेपीय परीक्षण, यहां पर बात हो रही है प्रक्षेपीय परीक्षण की विशेषता नहीं है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, विशेषता नहीं है आपसे पूछिए, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन आपका पूछा गया है, जो चैप्टर आपका व्यक्तित्व वाला चैप्टर है, पर्सनैलिटी वाला चैप्टर है, बहुत बड़ा चैप्टर है। इसको भी जब आप लोग यूट्यूब पर सर्च मारोगे तो आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी। और व्यक्तित्व वाला चैप्टर ऐसा चैप्टर है, एक नंबर कंफर्म है, एक से दो नंबर भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, लेकिन एक नंबर जरूर आएगा, चाहे आपका लेवल फर्स्ट हो चाहे आपका लेवल सेकंड हो, ठीक, इस वाले क्वेश्चन से। तो उसी की प्रक्षेपीय आपकी विधि दी हुई है, कई सारी उसके अंदर विधि है, तो प्रक्षेपीय विधि आपको देखनी है, ठीक है। तो प्रक्षेपीय विधि के अंदर क्या होता है, कोई भी व्यक्ति जो होता है, जो उसके इमोशंस होते हैं, भावनाएं होती है, उसके अचेतन मन का उसके अंदर व्यवहार किया जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, व्यक्तित्व का मापन किसके अंदर थ्रू किया जाता है, प्रक्षेपीय विधि के थ्रू किया जाता है, ठीक जी। हाँ जी, गुड इवनिंग, आपका कमेंट ऊपर चला गया, हाँ ठीक है, मिठाई भी दे देंगे आपको, ठीक है। तो आप लोग समझे, जो अचेतन मन होता है, जो अचेतन मन होता है, ये सिगमंड फ्रायड ने आपके तीनों मन बताए थे, अभी नेक्स्ट आगे क्वेश्चन आएगा उसमें बता दूंगा। तो अचेतन मन में हमारे जो भी व्यवहार होते हैं, फीलिंग्स होती है, भावनाएं होती है, उसको किसी व्यवहार के द्वारा जब हम लोग प्रदर्शित करते हैं तो आपका प्रक्षेपीय परीक्षण होता है। देखो आपने एक मूवी देखी, मूवी का नाम है करण अर्जुन, सलमान खान और शाहरुख खान वाली मूवी देखी है ना। तो उनको पिछले जन्म में क्या होता है, जो अमरीश पुरी साहब होते हैं वो उनको मार देते हैं।
जब वो दोबारा नए जन्म लेते तो शाहरुख खान को तो सपने देखने के बाद अपनी याददाश्त जल्दी याद आ जाती है, सलमान खान को नहीं आती। तो जब वो उसको गांव में ले जाता है, उसको जेल से छुड़ा के ले जाता है शाहरुख खान, तो उसको बताता है कि देख तुझे कुछ याद आया, यहाँ पर हमने पत्थर तोड़े थे, ठीक है, ये हमारी या, माँ याद तुझे याद आई, उसे याद ही नहीं आता, कुछ भी याद नहीं आता। तो पता चलता है कि अमरीश पुरी के जो साले होते हैं दोनों, वो जाके गांव में तोड़ फोड़ करते हैं, उसकी माँ को मारते हैं। तो शाहरुख खान बचाने जाता है, लेकिन उस पर भी वो हमला बोलते हैं। तो सलमान खान को उन लोगों को देखते अपने पिछले जन्म की चीजें एकदम याद आ जाती है, ठीक है, एकदम उसको याद आ जाती है कि अबे यार ये तो मेरा भाई है, ठीक है, ये इसी को मार रहा है। और इसी तरीके से तलवार लेके भी चलते हैं वो मारने के लिए, जैसे पिछले जन्म में चलते हैं। तो क्या हुआ यहाँ पर, जो सलमान खान के मन में, अचेतन मन में जो उसकी फीलिंग्स थी, जो भावनाएं थी, ठीक है, जो व्यक्ति भूल जाता है जिनको, उसको किसी व्यवहार के द्वारा प्रदर्शित किया गया। व्यवहार कौन सा हुआ, जब शाहरुख खान पर उसके अमरीश पुरी के जो साले थे वो अटैक कर रहे थे, ठीक है। तो ये आपके समझे प्रक्षेपण के बारे में, ये वर्ड ही सबसे पहले आपका सिगमंड फ्रायड साहब ने दिया था, ये वर्ड ही आपका जो है सिगमंड फ्रायड ने दिया था। तो प्रक्षेपीय परीक्षण की विशेषता नहीं है अस्पष्ट उद्दीपक, ये तो विशेषता होती है अस्पष्ट उद्दीपक, जैसे मैंने आपको बताया। अनुक्रिया यानी रिस्पॉन्स करने की स्वतंत्रता होती है, सलमान खान ने भी रिस्पॉन्स करा, ठीक। उसके अलावा व्यक्तिपरक प्रत्यक्षण ये भी होता है। वस्तुनिष्ठ व्याख्या, ये बात करें तो ये सबसे बड़ा दोष होता है, यानी विशेषता नहीं होती वस्तुनिष्ठ व्याख्या। आंसर आपका फोर्थ आंसर आपका इसके अंदर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, साथ के साथ आंसर देने की कोशिश करना आप भी, और देख लीजिए कितना आपका स्कोर हुआ है। अगला क्वेश्चन आ गया कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता प्रतिभावान शिक्षार्थियों की है, वो आपको बताना है, ठीक है। जो प्रतिभावान शिक्षार्थी है उनकी कौन सी विशेषता है आपको बतानी है। प्रतिभावान शिक्षार्थी यानी गिफ्टेड स्टूडेंट, प्रतिभाशाली स्टूडेंट, जो क्रिएटिव होते हैं, सृजनात्मकता जिनके अंदर बहुत देखने को मिलती है, आईक्यू लेवल बहुत ज्यादा देखने को मिलता है, 140 प्लस तक का भी आईक्यू देखने को मिलता है। तो ऐसे प्रतिभावान विद्यार्थी अगर आपके पास है तो उनकी कौन सी विशेषता है वो आपको बतानी है। पहला ऑप्शन है यदि कक्षा की गतिविधियां अधिक चुनौतीपूर्ण नहीं होती है, ठीक है, की है यदि कक्षा की गतिविधियां अधिक चुनौतीपूर्ण नहीं होती है तो वह कम प्रेरित अनुभव करता है और उब जाता है। बिल्कुल सही बात है, पहला ऑप्शन अभी तक सही लग रहा है। जब इतना गिफ्टेड स्टूडेंट्स रहेगा, प्रतिभाशाली बच्चा रहेगा, अगर क्लास में जो एक्टिविटीज हो रही है वो उसके अकॉर्डिंग चुनौतीपूर्ण नहीं है, चैलेंजिंग नहीं है, तो समझो बच्चा उबने लग जाएगा, क्योंकि वो बच्चा दूसरों से थोड़ा सुपीरियर है, थोड़ा क्रिएटिव ज्यादा है, ठीक है। वह आक्रामक और कुंठित हो जाता है, नहीं। वह रस्मी व्यवहार करता है जैसे कि हाथापाई नहीं है, ऐसा भी नहीं करता, और वह बहुत ही तुनक मिजाजी हो जाता है, मतलब जल्दी जो किलस जाते हैं, ठीक है, तो वो हो जाता है, ये भी नहीं होगा। तो आंसर इसमें पहले से ही होगा प्रतिभावान विद्यार्थियों के परिप्रेक्ष्य में, ठीक। चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया।
विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, यहां पर बात हो रही है children with special need, C W S N, children with special needs की बात हो रही है। किन बच्चों को आ, अलग से कुछ नीड की जरूरत होती है या वो बेचारे किसी डिसेबिलिटी से ग्रसित होते हैं, जो मान लीजिए सही से देख नहीं पाते, सुन नहीं पाते, ठीक है। अच्छा बताओ कितनी कैटेगरी डिसाइड करी गई है जो स्पेशल नीड वाले बच्चे होते हैं उनकी कितनी कैटेगरी है, वो आप लोग मुझे बताइए। तो यहां पर पूछा अगर स्पेशल नीड वाले बच्चे हैं तो उनको शामिल करना, ये आपसे पूछा क्वेश्चन क्या है। एक अवास्तविक लक्ष्य है, विद्यालयों पर भार बढ़ा देना। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए उसको तो देखते काट देना कि विद्यालय पर भार बढ़ा दिया, स्टूडेंट पर भार, टीचर पर भार बढ़ गया, ठीक है। शिक्षण के प्रति दृष्टिकोण, विषय वस्तु और धारणा परिवर्तन की अपेक्षा रखता है, बिल्कुल सही बात है, ये सबसे अप्रोप्रिएट हो जाएगा किसी भी बच्चे के परिप्रेक्ष्य में जो स्पेशल नीड की, स्पेशल नीड जो चाइल्ड हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर अभी तक थर्ड ही सही है, जिनमें अक्षमता ना हो ये भी गलत हो जाएगा, तो आंसर थर्ड इसके अंदर सही हो जाएगा, ठीक। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया कि समस्या समाधान नहीं है। बड़ा ही महत्वपूर्ण चैप्टर आपका समस्या समाधान का, प्रॉब्लम प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड आपका दिया हुआ है, ठीक। सीटेट में तो आपके एक नंबर का जरूर पूछा जाता है, क्यों? समस्या समाधान विधि बड़ी महत्वपूर्ण मानी जाती है, एनसीईआरटी से भी मान्यता प्राप्त विधि है प्रॉब्लम सॉल्विंग जो आपकी मेथड होती है। तो समस्या समाधान, जैसे इसके नाम से पता चल रहा है कि किसी समस्या का समाधान करना, ठीक है, समस्या का समाधान करना। तो नहीं आपसे पूछा है कि नहीं है क्या होता है। देखो समस्या समाधान में कुछ स्टेप भी होते हैं, किसी समस्या के समाधान करने के कुछ स्टेप भी होते हैं। सबसे पहले क्या होता है, किसी भी समस्या को चुना जाता है, यानी कि एक तरीके से समस्या क्या चयन होता है। मान लो कोई भी समस्या बताओ, बताओ मुझे क्या समस्या आपके पास, आपके कमेंट बॉक्स में देखूं, चलो ये मान लेता हूं रीट के एग्जाम में 140 नंबर कैसे लाए, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों ने समस्या का चयन कर लिया। समस्या का चयन करने के बाद फिर आपने क्या काम करा, समस्या का आपने कारण का पता लगाया, ठीक है, कि 140 प्लस भाई क्यों नहीं आते हैं बच्चों के, उसका आप लोगों ने पता लगाया, ठीक। कारण पता लगाने के बाद आपने समस्या से संबंधित जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी डाटा है, जो भी जानकारी है, उसको आपने कलेक्ट करा कि यार अगर रीट में 140 प्लस का स्कोर करना है तो भाई हमें तो खुद पढ़ना ही है, सचिन सर की क्लास लेते हैं, बुक इनकी जल्दी आने वाली है वो भी देख लेंगे और खूब मेहनत करेंगे तो 140 प्लस आ जाएंगे। तो आपने इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करा, इसको कलेक्ट करने के बाद फिर आपने क्या काम करा, समस्या का समाधान कर दिया। जब आपको ये सब चीजें डाटा सब मिल जाएगा, कैसा आपको पढ़ना है, क्या क्या चीजें करनी है, समस्या का आपने फिर समाधान कर दिया। और समाधान करने के बाद फिर आप इसका व्यवहारिक प्रयोग करना भी आप लोग सीख गए कि भाई इस तरीके से लाए जाते हैं बेटा 140 नंबर, ठीक।
तो ये समस्या समाधान विधि के कुछ स्टेप, कुछ चरण होते हैं। तो समस्या समाधान नहीं है वो आपसे पूछा है, क्या है? लक्ष्योन्मुखी यानी गोल ओरिएंटेड बिल्कुल होती है, गोल ओरिएंटेड तो होती है, तो पहला ऑप्शन तो पॉजिटिव है, ठीक है, जबकि पूछा है हमसे नेगेटिव। अगला है एक कौशल है जो सीखा जा सकता है और जिसका अभ्यास किया जा सकता है, यह भी सही बात है भाई, पॉजिटिव आपका। समझ और कर्मिक चरणों के प्रयोग पर आधारित होता है, यह भी सही बात है, इसके समझ पर आधारित होता है और कर्मिक चरण स्टेप बाय स्टेप जो मैंने आपको अभी बताया है इन पर आधारित होता है। संगीत संबंधी योग्यताओं के बारे में ये गलत हो जाएगा आपका, ये इसका समाधान समाधान से संबंधित नहीं है, बाकी तीनों आपके इसी से संबंधित होते हैं समस्या समाधान से, ठीक। तो आंसर फोर्थ सही हो जाएगा। I hope आप लोग इसको समझे होंगे। चलिए बढ़ते हैं अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका प्रासंगिक अंतर्बोध यानी शॉर्ट फॉर्म में कहे तो इसे टेट, दोबारा आपका व्यक्तित्व वाले से चैप्टर पूछ लेगा, थीमेटिक एपरसेप्शन टेस्ट आपसे पूछ लिया, टेट पूछ लेगा, कैट पूछ लेगा, ठीक है। तो व्यक्तित्व मापन की जब आप लोग विद्या पढ़ोगे तो उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। इसलिए मैंने कहा था व्यक्तित्व मापन का चैप्टर आपका एक से दो नंबर आपके एग्जाम में जरूर आपको दिलाएगा। डिटेल में वीडियो मेरी देख लेना, यूट्यूब पर डाली हुई है, पूरा चैप्टर मैंने डाला हुआ है, आपके उससे अच्छे तरीके से कवर हो जाएगा। ऑलमोस्ट चीजें मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर डाली हुई है, उसको ध्यान से देखना। लेवल टू के मैंने नहीं बनाए थे, उसकी कई महीनों की मेहनत के बाद सोशल साइंस और मैथ साइंस के भी तैयार कर दिए। तो टोटल अब आपको मेरे जो बुक रहेगी उसके अंदर सभी सब्जेक्ट आपको देखने को मिल जाएंगे, बस पढ़ लेना इनको अच्छे तरीके से, ठीक है। कंटेंट बनाने की, पढ़ने की, राजस्थान बोर्ड की किताब पढ़ने की, वो टेंशन आपकी मैंने खत्म कर दी, ठीक। तो जो टेट है आपको तो व्यक्तित्व मापने की विधि है, ये कौन सी होती है? आत्मनिष्ठ होती है, वस्तुनिष्ठ होती है, प्रक्षेप्य होती है, जिसके बारे में मैंने आपको बताया। तो आंसर इसके अंदर आपका सही हो जाएगा, थर्ड आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर आप लोग सही दे रहे हो। कभी कभी फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है तो आप लोग देख लेना इसकी फुल फॉर्म भी, वरना जो डिटेल में चैप्टर है क्या हो गया था, अगर मेरे पास कोई नोटिफिकेशन नहीं आया तो डिटेल में सारे चैप्टर दोबारा भी करा दूंगा, ठीक है, जैसे जैसे जो भी महत्वपूर्ण चैप्टर है वो सभी करा दूंगा, तो बेफिक्र रहना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा सृजनात्मकता यानी जो क्रिएटिविटी होती है उसकी ओर ले जाता है। देखो सृजनात्मकता कैसे देखने को मिलेगी, जैसा आप लोग जितने भी लोग वीडियो देख रहे हो, अगर मैं आपसे कहूं भाई आपका नाम क्या है, कमेंट बॉक्स में टाइप कर दो, तो आप लोग अपना नाम टाइप करते चले जाओगे। मेरा नाम सुमन है, राधा है, प्रदीप है, कुलदीप है, कुछ भी आप लोग टाइप कर दोगे। तो इसमें क्रिएटिविटी देखने को मिली नहीं देखने को मिली। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं अपने नाम से संबंधित दस बात आप लोग मुझे बताइए, तो अब आपका माइंड लगेगा, अब आपकी क्रिएटिविटी निकल कर आएगी, अब आप लोग अपने अलग अलग आंसर दोगे कि मैं ऐसा हूं, मैं ऐसी हूं, मैं ये सब चीज होता है। तो यही होती है क्रिएटिविटी यानी कि सृजनात्मकता, ठीक।
तो इसमें पूछा कौन सा सृजनात्मकता की ओर ले जाता है? इमोशनल चिंतन नहीं ले जाएगा, अभिसारी चिंतन तो नहीं ले जाएगा। अभिसारी चिंतन मैंने आपको बताया कन्वर्जेंट थिंकिंग, जहां पर किसी समस्या का सिर्फ एक समाधान होता है। जैसे मैंने आपसे पूछा आपका क्या नाम है, तो आपने बता दिया कि जी मेरा ये नाम है। भारत की राजधानी का क्या नाम है, तो भारत की राजधानी का नाम है नई दिल्ली नाम है। तो समस्या का सिर्फ एक ही समाधान हुआ, तो ये हो गया आपका अभिसारी चिंतन। इसी के अपोजिट हो जाता है आपका अभिसारी चिंतन, जहां पर आपको क्रिएटिविटी यानी कि सृजनात्मकता देखने को मिलती है, जहां पर समस्या के एक से ज्यादा समाधान होते हैं। जैसे मैंने कहा भाई अपने नाम से संबंधित दस बातें आप लोग मुझे बताइए, तो यहां पर क्रिएटिविटी देखने को मिली। जहां पर भी एग्जाम में आपको क्रिएटिविटी देखने को मिले और आपको डाइवर्जेंट थिंकिंग यानी अपसारी चिंतन देखने को मिले, आग बंद करके आंसर लगा देना, आपका आंसर ये सही बैठेगा। ठीक है, तो आंसर इसमें थर्ड आंसर आपका सही हो जाएगा। ठीक, चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। यदि बालक की वास्तविक आयु तेरह वर्ष हो, यदि कि कोई बालक है उसकी वास्तविक आयु तेरह वर्ष है और अगर उसकी जो मानसिक आयु है वो चौदह वर्ष है, अगर उसकी मानसिक आयु चौदह वर्ष है तो उसकी बुद्धि लब्धि यानी कि जो उसका आईक्यू है वो कितना होगा वो आपको बताना है। करो सोल्व करो, पेन कॉपी लेकर सोल्व करो। ठीक है, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला होता है इसका M A upon C A into hundred. बस इसमें वैल्यू पुटअप कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। सेम क्वेश्चन आपका लेवल वन में पूछ लिया था। मैंने कहा ना लेवल वन और लेवल टू ऑलमोस्ट आपके सेम आपके चैप्टर है और सेम तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कुछ क्वेश्चन तो के अंदर तो आपको बहुत समानताएं देखने को मिलेगी। ठीक है, तो सीधा वैल्यू पुटअप कर दो, mental age upon chronological age into hundred. ठीक है, मेंटल एज का है मानसिक आयु, ये चौदह वर्ष, तो यहां लिख दिया चौदह। वास्तविक आयु कितनी है भाई? वास्तविक आयु है तेरह, तो यहां लिख दिया तेरह इंटू हंड्रेड। इसको काट दो, आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। ठीक है, यानी चौदह सौ को आप लोग डिवाइड कर दो तेरह से, आंसर निकल कर आ जाएगा। ठीक है, तेरह कम तेरह नहीं चली जीरो सात तेरह सत्तर इक्यानवे, बी आंसर आपका सही हो जाएगा। आप लोग समझ गए, सिर्फ फॉर्मूला इसके अंदर पुटअप करना था। आपका जो चैप्टर है बुद्धि वाला, आपका चैप्टर है बुद्धि वाला, इंटेलिजेंस वाला, कम से कम आपको दो से तीन नंबर आपको दिला कर जाएगा। बुद्धि वाला चैप्टर बड़ा महत्वपूर्ण चैप्टर है। बुद्धि क्या होती है, बुद्धि के बारे में जो पहले से प्रयोग होते चले आए थे, आईक्यू का जो फॉर्मूला आया था, बुद्धि के सिद्धांत हो गए, बुद्धि के प्रकार हो गए, ये सब चीजें मैंने ऑलरेडी डाली हुई है यूट्यूब के ऊपर भी, और जो बुक आएगी उसमें तो आपको मिली जाएगी। ठीक है, तो जरूर कर लेना, दो से तीन नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आएंगे, चाहे आपका पेपर फर्स्ट हो चाहे पेपर सेकंड हो। ठीक, चलिए बढ़ते हैं अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है? अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि सीखने का क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी पूछ ली। मैंने कहा ना जितने भी महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिक है उनको जरूर देख लेना, चार पांच नंबर आपके एग्जाम में जरूर दिला देंगे, और खासकर जो आपके लर्निंग वाले जितने महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिक है, ठीक है, उनको तो जरूर कर लेना। तो जैसे क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी दे दिया तो भाई आपके पावलो साहब आ जाएंगे।
एक तो स्क्रीन पर कोने में हो गया ना, तो शायद स्क्रीन में देखने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही होगी मेरे ख्याल से, ठीक है। इसलिए मैंने कहा मुझे बोर्ड का कंसेप्ट पसंद नहीं आया, अगर मैं सही बात बताऊं। पहले बहुत सही लगता था, मान लो मैं जॉब से लेट आया, लेट से आने के बाद मैं अपना पढ़ाने लग गया, आपको कंटेंट भी साफ दिखता था। तो देखो दोबारा उसी को शुरू करूंगा, इस पर कुछ इंफॉर्मेशन हुआ करेगी या कुछ चीज हुआ करेगी तो बताया करूंगा, ठीक, क्योंकि मुझे मजेदारी उसी के अंदर लगी है। तो मैंने बताया क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी आपकी हो गई, लेकिन आपको सभी महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिक की थ्योरी करनी है, ठीक है, चाहे आपके स्किनर हो, थॉर्नडाइक हो, कोलबर्ग हो, सभी को कर लेना। आपके एग्जाम में इतने नंबर की जरूर देखने को मिलेगी आपके सीडीपी के अंदर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है चाइल्ड क्राइम यानी बाल अपराध का क्या कारण है। बाल अपराध यानी जो बच्चा अपराध करता है, आपने देखा होगा जो क्राइम होते हैं ज्यादातर वो बच्चों से कराए जाते हैं। जैसे भाई किसी का मर्डर कराना है तो जो नाबालिग बच्चे होते हैं उनसे कराए जाते हैं। क्यों? उनके ऊपर ज्यादा कुछ केस बड़ा लगना नहीं है। तो जो बड़े लोग होते हैं, बदमाश होते हैं, इस तरीके के प्रवृत्ति के लोग होते हैं, वो बच्चों का यूज करते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो चाइल्ड क्राइम का वजह क्या है, क्यों बच्चा छोटी सी उम्र में ये सब काम करने लग जाता है, ठीक है। आपने देखा होगा इनफैक्ट कुछ सरकारी स्कूल के अंदर भी बहुत बच्चा बहुत जल्दी क्राइम के अंदर चला जाता है। तो इसका कारण क्या है? माता पिता में अनबन रहना, बिल्कुल सही बात है। सबसे पहले बच्चा जो चीजें सीखता है वो सीखता है अपने घर से। सीखने की जो सबसे पहले यूनिट है, सबसे पहली इकाई है, सबसे पहली पाठशाला है, वो है बच्चे का घर, यानी कि बच्चे का परिवार, ठीक है। ये सबसे पहली जो इकाई होती है बच्चे की सीखने की, उसका घर होता है। अगर घर का माहौल ही ठीक नहीं है तो बच्चा भी वैसा ही माहौल को अपने अडोप्ट कर लेता है और उसी के अकॉर्डिंग अपना व्यवहार करना शुरू कर देता है। अगर घर में मा, माता पिता में अनबन रहती है, लड़ाई रहती है, मान लो किसी के पापा जो उसकी मम्मी को मारते हो, तो बच्चा कुछ दिन तक चुप रहेगा, जैसे ही थोड़ा बड़ा होगा वो उल्टा मारना शुरू कर देगा, ठीक है। तो माता पिता में अनबन रहना बाल अपराध का कारण हो सकता है, बिल्कुल सही बात है। परिवार के सदस्यों का सहानुभूति सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार, ये तो सही है भाई, अगर सहानुभूति रहेगी तो तो आपका क्या है, बच्चा बाल अपराध नहीं करेगा, ठीक। परिवार में आपस की सहमति से कार्य होना, ये भी पॉजिटिव पॉइंट है। समृद्ध परिवार, ठीक है। तो बाल अपराध का सबसे मेन कारण आपका यही है, बाकी तीनों बाल अपराध के कारण नहीं है। इसलिए कहते हैं घर में अपना सही माहौल रखो ताकि बच्चा भी आपको ऑब्जर्व करता है। अगला क्वेश्चन अगेन आपकी स्क्रीन पर आ गया, फिर दोबारा क्वेश्चन आपका आ गया राइट टू एजुकेशन से संबंधित क्वेश्चन पूछ लिया कि राइट टू एजुकेशन 2009 में निम्न में से किस पर ध्यान नहीं दिया गया है, ठीक है। मुफ्त और अध्यापकों को प्रशिक्षण सुविधा, ट्रेनिंग की बात टीचर के लिए, इसकी वाली बात तो कही गई है, ठीक है। इसमें दिया है किस पर ध्यान नहीं दिया गया है। आगे बढ़ते क्वेश्चन को, घुमंतु बालकों के प्रवेश को सुनिश्चित करना, जो घूमने फिरने वाले बच्चे ज्यादा होते हैं, तो इसको वाली बात की भी कही गई है, भाई उनके भी एडमिशन कराओ। एकेडमिक कैलेंडर को निर्धारित करना, ये वाली बात भी कही गई है। चौदह वर्ष के पश्चात शिक्षा व्यवस्था, ये वाली बात नहीं कही गई, ठीक है। देखो राइट टू एजुकेशन क्या बात करता है, छह से चौदह साल तक के बच्चों को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन की बात करता है।
अब मेरा आप लोगों से क्वेश्चन है, अभी मैं देखूंगा कमेंट बॉक्स के अंदर, जो दिव्यांग बच्चे हैं उनके लिए कहां तक की फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन की बात कही गई है, वो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है, जो दिव्यांग बच्चे होते हैं। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। देखो मैंने कहा ना अगेन आपका आ गया क्रियात्मक अनुसंधान, निम्न में से कौन सा चरण शोध को क्रियात्मक अनुसंधान बनाता है? एक्शन रिसर्च का अगेन क्वेश्चन आ गया। एक्शन रिसर्च क्या आता है? क्रियात्मक अनुसंधान कि एक ऐसा शोध जिसमें समस्या का तत्कालीन समाधान किया जाता है, जो सिर्फ स्कूल के अंदर होता है और स्कूल के लोगों द्वारा, यानी जो स्कूल की फैकल्टी होती है, जैसे टीचर हो गया, प्रिंसिपल हो गया, उनके द्वारा किया जाता है। तो आप लोग समझे, स्कूल के अंदर ही समस्या का सिर्फ समाधान किया जाता है। जैसा मान लीजिए क्लासरूम के अंदर बच्चों को कुछ समस्या आएगी, कोई बच्चा सही तरीके से सीख नहीं रहा या बच्चे शोर मचा रहे हैं, तो टीचर ने इमीडिएट प्रॉब्लम को जाना। अगर मान लो बच्चा इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा तो टीएलएम का यूज करेगा, टीचिंग लर्निंग मटेरियल का यूज करेगा, ठीक। तो क्रियात्मक अनुसंधान कौन सा चरण होता है जो इस शोध को क्रियात्मक अनुसंधान बनाता है? देखते हैं, उपकल्पनाओं का निर्माण नहीं, प्रोग्राम का क्रियान्वयन करना और मूल्यांकन करना, बिल्कुल सही बात है। आंसर आपका सेकंड इसके अंदर सही हो जाएगा। पंद्रह क्वेश्चन अभी तक हुए, बताओ कितना स्कोर आप लोगों का अभी तक हुआ है। अभी आगे अभी और क्वेश्चन बचते हैं, पूरा बताना फिर टोटल कितना आप लोगों का स्कोर हुआ है, ठीक। अगला क्वेश्चन आ गया आपके एल्बर्ट बंडूरा साहब। क्वेश्चन आपका कि एल्बर्ट बंडूरा के अनुसार निरीक्षणात्मक अधिगम, जिसको सामाजिक अधिगम भी बोल देते हैं, निरीक्षणात्मक अधिगम भी बोल देते हैं, इसके हेतु चार परिस्थितियां आवश्यक है। इन परिस्थितियों का सही क्रम क्या है? देखो बंडूरा साहब के ऊपर डिटेल में मैंने वीडियो बनाई हुई है, यूट्यूब पर जाकर देख लेना। मैंने कहा जितने भी आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग चैप्टर है यूट्यूब पर डाले हुए एक एक करके सर्च करते हुए सारे चैप्टर को ढूंढ लो, सभी मिल जाएंगे। चाहे आपका सीडीपी का हुआ, ओईएस के भी मोस्टली डाले हुए हैं, हिंदी इंग्लिश के भी डाले हुए, ठीक है। तो यूट्यूब पर ही, क्योंकि पिछले साल अच्छी खासी तैयारी मैंने कराई थी, जो बच्चा पहले से जुड़ा है उसे पता भी है, ठीक। तो एल्बर्ट बंडूरा का जो सामाजिक अधिगम सिद्धांत है, इन्होंने कहा था बच्चा अपने समाज से सीखता है। जैसे मैंने कहा ना, जैसे बाल अपराध के अंदर माता पिता में अनबन देगी तो बच्चा अपराध करना सीख गया, क्योंकि बच्चा सबसे पहले अपने समाज से सीखता है। इसके लिए इन्होंने एक्सपेरिमेंट करा था, बेबी डोल पर एक्सपेरिमेंट करा था, तीन उनको मूवी दिखाई थी। अगर प्यार वाली मूवी दिखाई तो जो बच्ची थी उसने डोल के साथ प्यार करना शुरू करा। सामाजिक मुद्दों से मूवी दिखाई तो जैसे समाज के साथ हम लोग करते हैं समाज में अपनी चीजें वैसे कराई। और वायलेंस से, हिंसा से संबंधित मूवी दिखाई तो उसने डोल की गर्दन तोड़ दी। तो इससे क्या निकला, जैसा बच्चे के सामने हम व्यवहार करेंगे वैसा ही बच्चा उस चीज को क्या करता है, कॉपी करता है, यानी उस चीजों को अनुकरण करता है, ठीक है, इमिटेशन जिसको बोला जाता है। तो सामाजिक अधिगम सिद्धांत में इन्होंने ये चीजें अपने सिद्धांत में बताई थी। तो उसमें इन्होंने जो चार स्टेप बताई थी, चार परिस्थितियां बताई थी, उनके बारे में देखो कैसे कैसे वो चीजें सीखता है, सीखने का तरीका देखो आप लोग।
देखो सबसे पहली चीज होती है, अगर आपको कोई भी चीज सीखनी है, मान लो आज आप सीडीपी सीख रहे हो मेरे पास, तो सबसे पहले होती है अटेंशन। आपको अपना पूरा अटेंशन यहां रखना पड़ेगा, ना कि नीचे कमेंट बॉक्स में कोई एक दूसरे के जवाब दे रहा होगा। जैसे देखता हूं कोई लड़की ने अगर कमेंट पूछ लिया या क्वेश्चन पूछ लिया तो सारे टूट कर पड़ेंगे, यहां से ध्यान हट जाएगा, ठीक। तो सबसे पहली चीज होती है अटेंशन, जिसको अवधान बोला जाता है। क्या होती है सबसे पहली चीज? अटेंशन। अगर आपको कोई भी चीज सीखनी है तो सबसे पहले उस चीज के प्रति आपको अटेंशन होना पड़ेगा बहुत ज्यादा। अटेंशन के बाद दूसरी नंबर पर होती है आपकी रिटेंशन। जो भी आप सीख रहे हो, मान लो आपने अटेंशन बन गए कि सचिन सर सीडीपी बता रहे हैं, ठीक है, तो चलो सीडीपी के अंदर अगर ये चीज बता रहे हैं, अब हम इसको धारण कर लेते हैं, रिटेंशन कर लेते हैं। तो जो चीज मैं आपको पढ़ा रहा हूं वो आपने धारण कर लिया, पहले आप अटेंशन हुए, फिर आप रिटेंशन हुए, और फिर होता है आपका रिप्रोडक्शन, फिर होता है आपका रिप्रोडक्शन, पुनरुत्पादन। यानी जो आपने यहां पर सीडीपी सीख ली, फिर आप उसका अलग अलग जगह यूज करोगे, उसका इंप्लीमेंट करोगे। और लास्ट में होता है आपका अभिप्रेरणा, यानी कि मोटिवेशन। ये सारी चीज आप लोग सीख क्यों रहे हो? आप लोग इसलिए सीख रहे हो, मेरे लिए नहीं, आप लोग इसलिए सीख रहे हो ताकि अपना एग्जाम पास करके आपको जॉब लेनी है, गवर्नमेंट जॉब लेनी है, अपने एग्जाम आपको पास करना है, तो यही आपका मोटिवेशन है, ठीक है। तो जो चार स्टेप होते हैं उसमें आपका अटेंशन, रिटेंशन, रिप्रोडक्शन और आपका मोटिवेशन होता है, ठीक। तो आंसर इसमें थर्ड आंसर आपका सही हो जाएगा। और बाकी इसकी डिटेल में थोड़ी पढ़ लेना, वरना बुक के अंदर भी आपको मिल जाएगी। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है? अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया कि सिगमंड फ्रायड के अनुसार, देखो फ्रायड भाई साहब फिर आ गए, सिगमंड फ्रायड के अनुसार अचेतन मन की, अभी मैंने आपको बताया था प्रक्षेपण विधि के अंदर अचेतन मन की विशेषताओं को ज्ञात करने की सर्वाधिक उपयुक्त विधि कौन सी है। देखो ध्यान से देखना, सिगमंड फ्रायड साहब ने दिया था मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत, इसको मैं लिख देता हूं। इन्होंने दिया था मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत, मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत, साइको एनालिटिक थ्योरी, ये सिद्धांत इन्होंने दिया था। जैसे इसके नाम से ही पता चल रहा है, मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत, यानी इसमें मन का विश्लेषण किया जाता है। सिगमंड फ्रायड ने जो सिद्धांत दिया था उसके अकॉर्डिंग मन का अध्ययन किया जाता है, जैसे जो हमारा मन होता है, मस्तिष्क होता है, उसका अध्ययन किया जाता है। तो सिगमंड फ्रायड साहब ने तीन तरीके के हमारे मन बताए थे। एक बताया था चेतन मन, या खाली जगह कहां पर है, यहां पर लिख देता हूं। एक बताया था चेतन मन, एक बताया था अर्धचेतन मन, और एक बताया था आपका अचेतन मन, जो आपका क्वेश्चन में आपसे पूछा हुआ है, अचेतन मन, ठीक है।
कॉन्शियस माइंड, सबकॉन्शियस माइंड और अनकॉन्शियस माइंड। सबसे महत्वपूर्ण आपका अनकॉन्शियस माइंड जो होता है आपका, ठीक है, जो आपका चेतन मन आपका होता है। देखो चेतन मन क्या होता है, चेतन मन में वो चीज हमारे माइंड के अंदर स्टोर रहती है जो हमें एकदम प्रेजेंट से जुड़ी हुई रहती है। अगर मैं कहूं आपका नाम क्या है, सर हमारा ये वाला नाम है। सामने खड़ा होकर कौन पढ़ा रहे हैं, सचिन सर पढ़ा रहे। क्या पढ़ रहे हो, सीडीपी पढ़ रहे हो। किसके लिए पढ़ रहे हो, रीट के लिए पढ़ रहे हो, ठीक। तो ये सब क्या है, ये आपके चेतन मन में है, यानी आपके प्रेजेंट के विचारों से संबंधित होता है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं अर्धचेतन मन क्या होता है, जो थोड़ा सा दिमाग पर याद करने पर जोर देकर आपको चीजें याद आ जाती है। जैसे कुछ बच्चे आप में से ऐसे होंगे जो 2021 के अंदर जो पेपर हुआ था वो भी होंगे, तो जब इस क्वेश्चन को देख रहे होंगे उनको याद चीजें याद आ रही होगी, यार ये क्वेश्चन हाँ ये भी पूछा गया था, इस तरीके का क्वेश्चन पूछा गया था, तो वो उनके अर्धचेतन मन में है, यानी कुछ अगर टाइम के बाद चीजें हमें याद आ जाती है सोचने पर, ठीक। उसके अलावा बचता है अचेतन मन। इसके अंदर कितना भी आप लोग सोच लो, कितना भी दिमाग पर प्रेशर लगा लो, लेकिन आपके माइंड के में ये चीजें याद नहीं आएगी। अगर जैसे 2021 के अंदर जिन्होंने रीट का एग्जाम दिया था तो उनको कुछ चीजें याद आ जाएगी। अगर मैं आपसे कहूं जब आप अपने स्कूल के टाइम में थे और जो आपके स्कूल के टाइम में मान लो एट क्लास में आपके कौन कौन से सब्जेक्ट थे या जो आपका पेपर हुआ था आपको पता है उसमें कौन कौन से क्वेश्चन आए थे, तो आपको किसी को भी नहीं पता होगा, मुझे खुद नहीं पता, क्योंकि ये सब कहां पर है, ये सब हमारे अचेतन मन के अंदर होते हैं। सबसे महत्वपूर्ण सिगमंड फ्रायड ने इसको माना है, नब्बे परसेंट इसको माना है, ठीक है। तो तीन तरीके के मन बताए थे सिगमंड फ्रायड ने। तो जो अचेतन मन बताया था जिसके अंदर सब चीजें मतलब स्टोर हो जाती है, जिनको आदमी भूल जाता है, याद नहीं आती, तो अचेतन मन की विशेषताओं को ज्ञात करने की सबसे बढ़िया विधि कौन सी होगी वो आपको बताना है। नहीं, सबसे सर्वाधिक उपयुक्त विधि कौन सी है, ठीक है। व्यक्तिगत अध्ययन केस स्टडी नहीं हो सकता, स्वप्न विश्लेषण हो जाएगा, ड्रीम एनालिसिस करेंगे तो उसके थ्रू हम जो है अचेतन मन की चीजों को याद कर सकते हैं या समझ सकते हैं, ठीक है। तो सेकंड आंसर आपका सही हो जाएगा। बाकी सिगमंड फ्रायड की थोड़ी एक बार डिटेल में देख लेना, मैंने सब कराया हुआ है। आपका सिगमंड फ्रायड इतना महत्वपूर्ण है, आपके एग्जाम में जरूर आना है, लेवल फर्स्ट हो चाहे आपका लेवल सेकंड हो। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, एडीएचडी। एडीएचडी कई बार ऐसा होता है, बहुत सारे जो टीचिंग एग्जाम होते हैं उसमें खाली सिर्फ इसकी फुल फॉर्म भी पूछी गई है एडीएचडी की, कि एडीएचडी की फुल फॉर्म क्या होती है। तो इसकी फुल फॉर्म होती है अटेंशन, एक सेकंड, तो इसकी फुल फॉर्म होती है attention deficit hyper activity disorder. देखो पहला तो बन गया अटेंशन डेफिसिट, यानी पढ़ने के दौरान अपना ध्यान न लगा पाना। जैसा आप लोग पढ़ यहां पर रहे हो, दिमाग आपका कहीं और जा रहा है, या कमेंट बॉक्स में आंसर दे रहे हो एक दूसरे के। जैसा हम देखते हैं ना, मान लो हम कोई चीज पढ़ रहे हैं और पढ़ते पढ़ते देखते हैं सामने और दिमाग कहीं और चला जाता है, तो अटेंशन डेफिसिट मतलब अटेंशन नहीं कर पा रहे आप लोग, सचेत नहीं हो पा रहे उस चीज के प्रति। और hyper activity disorder, hyper activity मतलब बहुत ज्यादा सक्रियता आपके अंदर रहेगी। यूट्यूब पर जैसा आपने खोला या रीट के रीट के लिए बुक कौन सी सही रहेगी, ये चैप्टर कैसा रहेगा, जल्दी जल्दी आप लोग सर्च करते जा रहे हो। अगर दो चार वीडियो सही से देख लोगे तो आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे।
ऐसे ही आपके घर में कोई बच्चा आपको देखने को मिलेगा एडीएचडी से ग्रसित। देखना आपके घर में या जान पहचान में कोई आपका बच्चा ऐसा होगा जो उसके अंदर क्या देखने को मिलेगी, वो अटेंशन नहीं रहेगा। उसे कहोगे यहां बैठ जाओगे, वो ध्यान नहीं देगा, वहां बैठ जाएगा। उसके हाथ में आपने रिमोट दे दिया, मोबाइल दे दिया, जल्दी जल्दी उनको दबाना शुरू कर देगा। क्यों? क्योंकि उसके अंदर हाइपर एक्टिविटी देखने को मिलती है। तो अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी जो डिसऑर्डर होता है वो किन के अंदर होता है, क्वेश्चन आपसे ये पूछा हुआ है, ठीक है। देखते हैं, वाचिक कठिनाई वाले बालक के अंदर नहीं, श्रवण दुर्बलता वाले बालक के अंदर नहीं, ध्यान विकार वाले बालक, बिल्कुल सही बात है। देखो इसमें ही दे दिया पहले ध्यान विकार, अटेंशन डेफिसिट, यानी अगर अगर आपको इसकी फुल फॉर्म भी पता होगी तो भी आप लोग इसका आंसर दे दोगे कि ध्यान विकार वाले जो बालक होते हैं, ठीक। तो आप लोग समझिए इसका। चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है, और कोई आपका कमेंट हो तो कमेंट को भी मैं चेक कर लेता हूं एक बार जी। अभी तो आईडी आ रहा है स्क्रीन पर। हाँ, वीडियो को जितना हो सके आप लोग शेयर कर दिया करो। और रीट के लिए तो बेफिक्र रहना, कोई ज्यादा बड़ा एग्जाम ना तो पहले था ना ही अब है। बस बेसिकली क्या है, पहले कट ऑफ इसके बेस पर लगती थी, तो लीक हो गया था अच्छी खासी मात्रा में। जो बेचारा टैलेंटेड स्टूडेंट है, ठीक है, उसके साथ कहीं ना कहीं भेदभाव तो हर जगह देखने को मिलता है। लेकिन इस बार पात्रता परीक्षा हो गया तो मेरे अकॉर्डिंग आपको ना तो कोचिंग वगैरह की जरूरत पड़ेगी इसके लिए, और ना ही इतना ज्यादा हाई हल्ला मचाने की जरूरत है इस बार। मेन एग्जाम जो रहेगा उसमें आपको अपने पूरे एफर्ट लगाने हैं। इसके लिए तो आपके लिए काफी रहेगा जो मैं बुक आपको दूंगा और जो यूट्यूब पर मेरी वीडियो डली हुई है वो काफी है, ठीक है, अच्छे नंबर के लिए भी आपके। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया कि एक परीक्षण, सामने आपकी स्क्रीन पर है क्वेश्चन कि एक परीक्षण जो व्यक्ति की किसी एक या एक से अधिक क्षेत्रों में उसकी विशेषताओं और कमियों को व्यक्त करने के लिए बनाया गया। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, किसी एक या एक से अधिक विशेषताओं और कमियों को व्यक्त करने के लिए बनाया गया हो तो वो कौन सा टेस्ट होता है, कौन सा परीक्षण होता है, वो आपको बताना है। रिमीडियल यानी उपचारात्मक, डायग्नोस्टिक, अचीवमेंट या फिर फॉर्मेटिव। बताइए सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, इस आंसर का आप लोग जवाब दीजिए जी। हाँ जी, सीट है ये आपका वैलिड है रीट हमेशा के लिए। बुक मेरा रीट की बुक पांच मई के आसपास मिल जाएगा, टाइपिंग का बस उसके ऊपर काम चल रहा है, ठीक है। हाँ देखो वो लग रहे हैं भाई, जैसे मैंने बताया था कमेंट में लग जाते हैं जवाब देने में इतनी जल्दी। चलो अब देखते हैं इस क्वेश्चन के बारे में जो आपको बताता हूं। देखो सबसे पहले देखो डायग्नोस्टिक टेस्ट के बारे में आप लोग जानिए, निदानात्मक परीक्षण के बारे में देखिए। आपने देखा होगा, जैसे कोई एक एग्जांपल के थ्रू बताता हूं, जैसे कोई मरीज हो गया, जैसे किसी को दिक्कत है, सर में दर्द हो गया, पेट में दर्द है या बुखार हो गया, फीवर है, कुछ ही हो गया, तो किसके पास जाता है मरीज या जो रोगी होता है वो जाता है डॉक्टर के पास। किसके पास जाता है? डॉक्टर के पास जाता है कि डॉक्टर साहब ये मुझे दिक्कत है। तो डॉक्टर साहब सबसे पहले काम क्या करता है? डॉक्टर साहब सबसे पहला काम करता है डायग्नोस करने का, निदान करता है, यानी कि कमियों की, समस्याओं की पहचान करता है कि भाई तुझको बीमारी क्या है। जब उसको डायग्नोज कर लेगा, ठीक है, उसको डायग्नोज कर लेगा, रिपोर्ट करा लेगा, तो उसमें समस्या आ जाती है कि भाई साहब आपको तो ये दिक्कत है।
देन उसके बाद वो करता है क्या, उपचार करता है। डायग्नोस करने के बाद क्या काम करता है, उपचार करता है। क्या कोई ऐसा डॉक्टर देखा है जिसके पास आप लोग कोई गया अपने इलाज कराने और जाते इंजेक्शन लगा दिया या मुंह में गोली दबा दी और उसके बाद पूछे हाँ भाई क्या प्रॉब्लम थी तुम्हें? ऐसा तो नहीं होगा ना। सबसे पहला काम होगा डायग्नोस, यानी जो समस्या होती है, जो कारण होता है, जो प्रॉब्लम होती है, उनको आइडेंटिफाई किया जाता है और समस्याओं की पहचान होने के बाद फिर उनका निदान उपचार किया जाता है। उसी तरीके से जो टीचर होता है, जो टीचर होता है सबसे पहले बच्चे जो स्टूडेंट होता है उनकी समस्याओं की पहचान करता है और पहचान करने के बाद फिर वो क्या काम करता है, उपचारात्मक शिक्षण बच्चों को देता है, टीएलएम का यूज करता है, नए नए एग्जाम्पल का यूज करता है, इस तरीके से काम करता है। ठीक है, तो इसमें आपका डायग्नोस्टिक टेस्ट आपका सही हो जाएगा क्योंकि यहां पर सिर्फ कमियों की पहचान की जा रही है। ठीक, चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। भारतीय संविधान में कौन से संशोधन द्वारा शिक्षा का अधिकार सम्मिलित किया गया है? देखो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, शिक्षा का अधिकार, राइट टू एजुकेशन, दोबारा आपके एग्जाम में स्क्रीन पर आ गया। शुरुआत में मैंने बता दिया था कौन सा अमेंडमेंट हुआ था, कौन सा संशोधन हुआ था, 86 अमेंडमेंट आपका हुआ था। ठीक, एक सेकंड, ये हुआ था आपका 86 अमेंडमेंट हुआ था। आंसर आपका पहला इसके अंदर सही हो जाएगा। ठीक, चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन को। दो क्वेश्चन आपको देखिए यही से देखने को मिल गए लेवल टू के अंदर, लेवल फर्स्ट में भी देखने को मिल गए थे। तो आपका इतना महत्वपूर्ण चैप्टर है आपका राइट टू एजुकेशन का। ठीक, जाकर जरूर देख लेना वीडियो, मोस्टली मैंने आपकी चीजें डाली हुई है। ठीक, अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। क्वेश्चन आपका कि बाल केंद्रित शिक्षण यानी जो चाइल्ड सेंटर्ड जो लर्निंग होती है उस विधि का अर्थ क्या होता है। बाल केंद्रित शिक्षा यानी जो भी शिक्षा दी जा रही है उसके केंद्र में बच्चा होना बहुत जरूरी है। एग्जाम में क्वेश्चन आ गया था कि बाल केंद्रित शिक्षा का क्या मतलब है, उसमें एक नेगेटिव ऑप्शन दे दिया था कि क्लास में जो क्लासरूम होती है उसमें बच्चों को बीच में बैठाना। ऐसे ऑप्शन अगर समझ जाए तो समझ लेना वो नेगेटिव होते हैं और पेडागोजी में आपको ऐसे क्वेश्चन से बचना है। बाल केंद्रित शिक्षा का मतलब होता है जितनी भी शिक्षण व्यवस्था है, जो भी चीज शिक्षा के लिए आ रही है वो बच्चे के लिए उपयोगी है या नहीं है। अगर बच्चे के लिए उपयोगी नहीं है तो उसका कोई यूज नहीं है। ठीक है, तो बाल केंद्रित शिक्षण का क्या अर्थ है, बच्चों को शिक्षक का अनुसरण और अनुकरण करने के लिए कहना। बिल्कुल नहीं बात है, टीचर का अनुसरण और अनुकरण क्यों करेगा बच्चा। ठीक, टीचर चाहे तो करवा सकता है जबरदस्ती, लेकिन राइट टू एजुकेशन पढ़ लेना सही से, उसमें फिर वो भी नहीं करवा पाएगा। अगला है बच्चों को पूर्ण रूप से स्वतंत्रता देना, ये भी सही बात है भाई, लेकिन पूर्ण रूप से स्वतंत्रता देना तो इस पर भी कहीं ना कहीं बच्चे के ऊपर अंकुश लगाना थोड़ा जरूरी है। बच्चों को नैतिक शिक्षा देना, ये भी सही बात है, नैतिक शिक्षा देनी चाहिए, लेकिन यहां पर बाल केंद्रित शिक्षा की बात हो रही है। तो बच्चों की अभिव्यक्ति और उनकी सक्रिय भागीदारी यानी एक्टिव पार्टिसिपेशन उनका होना चाहिए किसी भी चीज को सीखने के लिए। ये बाल केंद्रित शिक्षा में सबसे महत्वपूर्ण होता है। चाहे आप लोग अगर एनसीएफ पढ़ोगे, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क पढ़ोगे, उसमें भी ये वाली बात कही गई है, जितना बच्चा खुद सक्रिय होकर सीखेगा, जितना बच्चा खुद एक्टिव होकर सीखेगा, उतना चीजों को जल्दी सीख पाएगा। ठीक है, तो सबसे महत्वपूर्ण आपका फोर्थ आंसर सही हो जाएगा।
ये पेडागोजी के कुछ क्वेश्चन होते हैं। पेडागोजी रीट के अंदर बड़ी आसान होते हैं, जितने भी आपके सब्जेक्ट में पेडागोजी आएगी बड़ी आसान आएगी, ठीक है। जैसे सीटेट में मैंने एक वीडियो डा-, डाली थी संपूर्ण पेडागोजी के नाम से, अगर आपने वो वीडियो देख ली, चाहे आपका लेवल फर्स्ट हो लेवल सेकंड हो, तो पेडागोजी की टेंशन आपकी खत्म हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि हर सब्जेक्ट में आपको छह सात छह सात क्वेश्चन कुछ पेडागोजी के देखने को जरूर मिलेंगे, ठीक। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया कि रेवन प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस का प्रयोग कहां पर किया गया है। देखो आज तक टीचिंग के इतिहास में मैंने वाला क्वेश्चन बहुत जगह देखा है और मुझे आज तक कभी इसके अंदर कुछ चेंज देखने को नहीं मिलता, सेम एज it is उठकर आ जाता है। ना ही कभी इसकी थ्योरी के बारे में पूछा गया, ना ही इन मनोवैज्ञानिक भाई साहब के बारे में पूछा गया, आज तक सेम एज it is आया जब भी उठकर आया, जैसे इसमें आया हुआ है, ठीक है। तो रेवन प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस का प्रयोग किसके लिए किया गया था? बुद्धि यानी इंटेलिजेंस के लिए किया गया था। तो आंसर थर्ड हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है जो आपका बुद्धि से आया, इसलिए मैंने शुरुआत में कह दिया था बुद्धि चैप्टर आपका बड़ा ही महत्वपूर्ण चैप्टर है, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, वाइगोत्स्की साहब आ गए, ठीक है, लेव वाइगोत्स्की अब आ गए, जिन्होंने कौन सा सिद्धांत दिया था? सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत दिया था, लेव वाइगोत्स्की ने दिया था। ये क्या आ गया, एक सेकंड, एक सेकंड रुकिए, हम्म, अब सही है। तो लेव वाइगोत्स्की ने दिया था सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत, सोशियो कल्चरल थ्योरी दी थी, यानी बच्चा अपने समाज और संस्कृति से इंटरेक्ट करके सीखता है, ये वाली बात इन्होंने कही थी। सही बात है भाई, हम लोग कहां से सीखे? अपने समाज से ही तो सीखे, अपनी संस्कृति से सीखे। मतलब समाज में कौन आ जाता है? हमारा घर परिवार आ जाता है, पास पड़ोस आता है, स्कूल आ जाता है, उन्हीं को हम अनुसरण करके, उन्हीं से इंटरेक्ट करके हम लोग सीख गए। तो जो वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चा सीखता है वो किससे सीखता है? अनुकरण करके, लेकिन अनुकरण के अंदर इसको डिटेल में खोल के नहीं दिया, तो पहला ऑप्शन अप्रोप्रिएट नहीं है, ठीक है। वयस्कों और समवयस्कों के साथ परस्पर क्रिया करके, बिल्कुल सही बात है, जो वयस्क होते हैं और समवयस्क होते हैं उनके साथ इंटरेक्ट करके बच्चा चीजें सीखता है, तो क्योंकि वो भी समाज के अंदर आते हैं, तो दूसरा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बाकी लेव वाइगोत्स्की के ऊपर डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत में क्या कहा था, फिर जेडपीडी आ जाएगा, जो नो प्रोक्सिमल डेवलपमेंट आ जाएगा, इसका अपहोल्डिंग आ जाएगी, एमके आ जाएगा, मोर नॉलेजेबल अदर, और भाषा के बारे में इनके क्या क्या विचार थे, वो सब चीजें डिटेल में वीडियो मैंने यूट्यूब पर डाली हुई है, उसको जाकर देख लेना, उससे आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये मनोवैज्ञानिक जो है चार पांच नंबर आपके एग्जाम में आपको दिलवा देंगे, इतना तो उम्मीद है। अगला क्वेश्चन पूछ लिया, किस मनोवैज्ञानिक के द्वारा सबसे पहले बुद्धि परीक्षण किया गया था? बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है और आपने देखा दोबारा बुद्धि का क्वेश्चन आ गया, यानी तीसरा क्वेश्चन आपका बुद्धि का। मैंने कहा ना दो से तीन नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर देखने को मिल जाएंगे आपके बुद्धि से संबंधित। बड़ा महत्वपूर्ण चैप्टर है और थोड़ा बड़ा भी चैप्टर है। अगर आप इसको मेरी वीडियो से पढ़ने बैठोगे तो एक घंटा आपको लग जाएगा, इसलिए मैंने आपको थोड़ा आज वैसे बता रहा हूं, ऊपरी ऊपरी चीजें।
तो सबसे पहले बुद्धि का परीक्षण किसने करा था? सीधा आंसर लगा लो, विनय साहब ने सबसे पहले बुद्धि का परीक्षण करा था, ठीक है। जैसे जब मेरी किताब लॉन्च करेगी तो उसमें स्टेप बाय स्टेप दिया होगा कि बुद्धि का सबसे पहले परीक्षण आया, फिर ये आया, फिर ये आया, इस साल में ये आया, इस तरीके से चीजें आपको दी होगी, ठीक। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, एक शिक्षक द्वारा प्रतिभाशाली बालकों, जो ब्रिलियंट चाइल्ड होते हैं, जो, जो आपके प्रोग्रेसिव, जो आपके चिल्ड्रन होते हैं, उनके उत्थान हेतु कौन सा प्रयास किया जाएगा प्रतिभाशाली बालकों के लिए। मैंने कहा ना जिनका आईक्यू लेवल 140 प्लस होता है, क्रिएटिविटी जिनके अंदर देखने को मिलती है, तो अगर आपको उनका उत्थान करना है तो उनके उत्थान करने के लिए कौन सा प्रयोग सबसे बढ़िया रहेगा? पढ़ाने की धीमी गति, ऐसा काम तो बिल्कुल मत करना। अगर बच्चा प्रतिभाशाली है, पढ़ाने की धीमी स्पीड कर दोगे तो उसका नाश हो जाएगा। विशिष्ट कक्षाएं और प्रोत्साहन देना, बिल्कुल सही बात है। देखो जो प्रतिभाशाली स्टूडेंट होते हैं ना, आगे चल के यही हमारे देश का नाम रोशन करते हैं। कोई बहुत बड़ा साइंटिस्ट बन जाता है, कोई आईएएस बनता है, आईपीएस बनता है, या किसी और सेक्टर में जाता है, तो ये वही प्रतिभाशाली जो बच्चे होते हैं। तो हो सके तो ऐसे बच्चों को विशिष्ट कक्षाएं देनी चाहिए, अलग से क्लासरूम देनी चाहिए, ताकि इनकी प्रतिभा को ज्यादा से ज्यादा निखरने का मौका मिल सके। और साथ के साथ इनको मोटिवेशन, प्रोत्साहन, इंकरेज इनको ज्यादा से ज्यादा करना चाहिए कि आप इस काम को कर सकते हो, क्योंकि प्रतिभाशाली बच्चे बहुत कम होते हैं। आप लोग देखते हो सभी प्रतिभाशाली बन जाएंगे तो सारे आईएएस, आईपीएस या वरना साइंटिस्ट वगैरह ना बन जाए, ठीक। तो आंसर सेकंड से हो जाएगा। उन्हें दंड देना, जहां पर भी पनिशमेंट की बात आ जाए समझ जाना आपका नेगेटिव है, आपके पेडागोजी के लिए बड़ा महत्वपूर्ण है। संपूर्ण पेडागोजी वीडियो देख लेना, पेडागोजी खत्म हो जाएगी जो मैंने सीटेट में कराई थी, क्योंकि पेडागोजी सभी में एक समान आती है, ठीक। उन पर ध्यान नहीं देना, ध्यान तो बिल्कुल देना, उन पर ध्यान नहीं देंगे तो हमारे देश पर कौन ध्यान देगा, ठीक है। वो तो हमारे देश की अमानत है, अगर ध्यान देंगे आगे जाके वही देश का नाम रोशन करेंगे। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखो जितनी भी पेडागोजी का तरीका होता है ना, अगर किसी किताब से करने बैठोगे कुछ फायदा नहीं होने वाला। तो जो पेडागोजी जिस तरीके से मैं आपको कराता हूं वैसे करनी है, कभी मात नहीं खाओगे और ना ही कुछ पढ़ना पड़ेगा, कोई किताब की चीज पढ़नी पड़े। बस आप लोग आंसर जो है ना पेडागोजी का, यहां से मत देना कभी भी, यहां से देना आंसर, बच्चे के हित के लिए देना, ठीक है। तो मेरी बात ध्यान से सुनी, यहां से आंसर मत देना, यहां से आंसर देना, आपका आंसर कभी गलत नहीं होगा जो आपके एग्जाम में पेडागोजी पूछी जाती है, चाहे कोई भी पेपर हो। बस ये मानना कि बच्चा ही है जो कुछ है और बच्चे के बारे में आप लोग एक बात नहीं सुन सकते, ठीक है। तो ऐसा समझकर आंसर देना। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है एनसीएफ नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 में कला शिक्षा को जोड़ने का क्या उद्देश्य है, ठीक है। कला शिक्षा को जोड़ा गया है एनसीएफ 2005 में। अगर आप लोग एनसीएफ 2005 पूरा डिटेल में मेरी वीडियो में पढ़ लोगे तो आपके मोस्टली कंसेप्ट उससे क्लियर हो जाएंगे। यूट्यूब पर डाली हुई है मैंने। तो उसमें क्या है, कला शिक्षा को जोड़ा गया है। जैसे बच्चों को संगीत कला के बारे में दे दो, चित्रकला के बारे में उसको जानकारी दो, वास्तुकला के बारे में जानकारी दो। तो जो कला शिक्षा को जोड़ा गया उसका मेन उद्देश्य क्या है वो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है।
उनके तार्किक चिंतन में वृद्धि करना, वृद्धि करना, कला शिक्षा को जोड़ने का, हाँ हो सकती है एक बारी को। आगे के ऑप्शन देखते हैं। वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करना कोई मतलब ही नहीं बनता। सांस्कृतिक विरासत की सराहना करना, इसलिए कला शिक्षा को जोड़ा गया, सांस्कृतिक विरासत की सराहना करना। देखो हमारे देश की खुद इतनी सांस्कृतिक विरासत है, ठीक है, अलग अलग चीज हमारे देश के अंदर है, अलग अलग कलाएं हमारे देश के अंदर है। अगर मैं बात करूं खाली संगीत कला की बात करूं, एक से एक संगीत आपको देखने को मिल जाएगा। तो जो सांस्कृतिक विरासत है उनकी सराहना करना चाहिए, बच्चों को उसके बारे में जानकारी देनी चाहिए, ठीक। तो आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा इसके अंदर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बताओ अभी तक कितने आंसर आप लोगों के सही हुई है, पता लगे कितने पानी में हो आप लोग। अगला क्वेश्चन आपको दिया है, विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है। ये आपका क्वेश्चन आपका ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वाले चैप्टर से, ठीक है, बड़ा महत्वपूर्ण चैप्टर है। आपके लेवल वन में भी पूछा गया था और लेवल टू में भी पूछा गया, और आगे जो भी एग्जाम होगा वहां पर भी आपको इस चैप्टर से एक से लेकर दो नंबर के क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे और विकास की अवस्थाएं भी जरूर देखने को मिल जाती है आपको, ठीक है। तो विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया, ये वाली बात क्या है, ये वाली बात बिल्कुल सही है। विकास कभी नहीं खत्म होता। विकास कब से शुरू हो जाता है? विकास जब बच्चा मां के गर्भ में होता है, जब बच्चा मां के पेट में होता है तो तभी से विकास होना शुरू हो जाता है बच्चे का। और जो बच्चे का शारीरिक विकास होता है वो सबसे ज्यादा बच्चे के, जब बच्चा गर्भ में होता है तब होता है, ठीक है। तो बच्चे के जब गर्भ में होता है तब विकास शुरू हो जाता है और मृत्यु तक विकास चलता रहता है। कहां तक? मृत्यु तक, जब तक मौत नहीं होती जब तक विकास चलता रहता है। मान लीजिए शारीरिक विकास आपका कुछ टाइम के बाद मिल जाए, रुक जाएगा, लेकिन जैसे आपका आ, मानसिक विकास है वो चलता रहेगा, सामाजिक विकास आपका चलता रहेगा, ठीक है। तो विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, ये आप लोग समझ गए। तो ये सिद्धांत आपका निरंतरता के सिद्धांत से, क्योंकि विकास क्या है, कंटिन्यूएट कंटिन्यूअसली चलता रहता है हमेशा जब तक मृत्यु नहीं होती, ठीक, आप लोग समझ गए। तो विकास का चैप्टर बड़ा महत्वपूर्ण चैप्टर है आपके लिए, और इसके ऊपर भी डिटेल में मैंने वीडियो डाली हुई है, आप लोग देख लेना, वरना बुक आएगी तो उसमें तो आपके मोस्टली क्लियर हो ही जाएंगे। चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है देखते हैं सामने। क्वेश्चन थोड़े जो है ना मुझे लग रहा है बोर्ड के इस तरफ आ रहे हैं, अगर ये उस तरफ आ जाते ना तो ज्यादा फायदा रहता। और मैं कहा कह रहा हूँ स्मार्ट बोर्ड पर इतना खास मुझे मतलब इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, क्योंकि जैसे मैंने बताया गए अपना टैब खोला पढ़ाना शुरू करा, सामने आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन दिखते हैं, उसकी मजेदारी अलग है, ठीक है। कभी कभी तो ऐसा होता है खाली टी शर्ट मैंने डाल ली या नॉर्मल कपड़े पहने हुए तो भी वीडियो बनाकर, क्योंकि देखने वाला कोई नहीं, तो उसमें मटेरियल ज्यादा आप लोगों को ज्यादा है और सहूलियत मुझे भी बहुत होती है, ठीक। चलो दोनों ही करा करेंगे, मतलब स्मार्ट बोर्ड पर भी और जो पहले का तरीका है वो भी, क्योंकि कंटेंट तो दोनों में ही आपका एक जैसे ही देखने को मिलेगा, ठीक, बस उसमें थोड़ा सा मुझे नहीं देख पाओगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा बुद्धि का घटक नहीं है? देखो आप लोग देखो दोबारा बुद्धि आ गया, ये चौथा क्वेश्चन है शायद जो बुद्धि से पूछा गया है, इसलिए मैंने कहा दो तीन क्वेश्चन तो जरूर बुद्धि के आपके देखने को मिलेंगे। ये चौथा क्वेश्चन है जो आपका बुद्धि से पूछा गया है। तो कौन सा बुद्धि का घटक नहीं है, ठीक है। तो बुद्धि से क्या होता है, हम लोग तर्क करते हैं, सारे काम बुद्धि से ही तो हम लोग करते हैं, तो हम लोग तर्क करते हैं, तो बुद्धि का घटक नहीं है। तार्किक चिंतन हम करते हैं, बिल्कुल सही बात है। चिंतन आपके जो पिछली बार रीट का एग्जाम हुआ था इसमें कुछ चैप्टर थे तो जुड़ गए थे, जैसे चिंतन हो गया, कल्पना हो गया, तो कुछ नए चैप्टर जुड़े थे। तो इनके ऊपर मैंने पर्टिकुलर अलग अलग वीडियो बनाई हुई है यूट्यूब के ऊपर, क्योंकि ये सिलेबस में पिछली बार ऐड हुए थे जो पिछली बार रीट का एग्जाम हुआ था, तो इनको अलग से देख लेना, जैसे चिंतन, कल्पना वगैरह, ये कुछ नए चैप्टर ऐड हुए थे, ठीक। तो तार्किक चिंतन भी होता है, बुद्धि का घटक, व्यवसायिक रुचि है ये नहीं होता, ठीक। तो क्वेश्चन पूछा है कौन सा घटक नहीं है, तो नेगेटिव पूछा है तो नेगेटिव का भाई आपका हो जाएगा नेगेटिव, सेकंड आंसर आपका सही हो जाएगा। मेमोरी तो बहुत महत्वपूर्ण होती है, अनुभव से सीखना भी। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है, निम्नलिखित में से बालक की कौन सी प्रक्रिया मनोगत्यात्मक नहीं है? वो आपसे पूछा मनोगत्यात्मक नहीं है, ठीक है, जहां पर मसल्स का यूज नहीं होता। जैसा अभी मैं पढ़ रहा हूं तो मेरे मुंह से बोल रहा हूं मसल्स का यूज हो रहा है, लिख रहा हूं तो मसल्स का यूज हो रहा है। बताओ इनमें से किसके अंदर मसल्स का यूज नहीं हो रहा? मनोगत्यात्मक नहीं है। सोचने में मसल्स का यूज हो रहा है, कुछ भी नहीं पढ़े पढ़े बस सोचते जाओ, मसल्स का यूज होगा नहीं होगा, ठीक है। तो आंसर पहले से हो जाएगा। देखो लिखने में भी होगा, गेंद फेंकने में होगा, खेलने में भी मसल्स का यूज होगा। अब इसमें आते हैं एक क्रॉस ग्रोस मोटर, ग्रोस कह रहा हूं, फाइन मोटर स्किल और एक ग्रोस मोटर स्किल, दो तरीके की स्किल आती है। अब बताओ कम मसल्स का यूज किसमें होता है और ज्यादा मसल्स का यूज किसमें होता है? कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए मुझे, क्योंकि ये सभी चीजें डिटेल में मैं ऑलरेडी आपको पिछले साल पढ़ा चुका हूं, ठीक है। तो बताइए दोबारा इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। ये आपका विकास वाले चैप्टर से है, ठीक। चलिए बढ़ते अब आपके अगले क्वेश्चन की ओर, और इसके बाद मुझे ईमानदारी से अपना स्कोर बताना, देखता हुआ आपका कितना स्कोर हुआ है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे दीजिए। क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया कि व्यक्तित्व को मापने के लिए, व्यक्तित्व को मापने के लिए 16 पीएफ, 16 पीएफ, ठीक है, क्या है 16 पीएफ, यानी पीएफ का मतलब पर्सनैलिटी और एफ का मतलब है आपका फैक्टर। ये प्रश्नावली किसने दी थी? देखो अगेन आपका व्यक्तित्व वाले से आपका तीसरा क्वेश्चन है। आपका बुद्धि हुआ, आपका व्यक्तित्व वाला चैप्टर हुआ, आपका आरटी हुआ, ये कुछ ऐसे चैप्टर है जो बड़े महत्वपूर्ण है, मतलब जहां से 2-3 नंबर के क्वेश्चन तो आपको देखने को जरूर मिलेंगे। तो व्यक्तित्व वाला चैप्टर डिटेल में कर ले, कर लेना, मैंने पूरा चैप्टर डाला हुआ है अपने यूट्यूब चैनल पर, पढ़ लेना, उससे आपके मोस्टली कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है।
तो 16 पीएफ का जो कंसेप्ट दिया था वो किसने दिया था? वो दिया था आरबी कैटल साहब ने। थर्ड आंसर से हो जाएगा। इसमें सील गुणों के सिद्धांत की बात इन्होंने कही गई थी। अब सील गुण क्या होता है, ठीक है, सिद्धांत में क्या बातें कही थी, ए टू जेड व्यक्तित्व वाले चैप्टर में मेरे ख्याल से 45 मिनट का पूरा चैप्टर है, बहुत बड़ा चैप्टर है। हालांकि मैंने तो इसको बहुत जल्दी कवर किया है, तो डिटेल में आप लोग चीजें पढ़ लोगे। तो फ्रेंड्स ये 30 क्वेश्चन थे जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन थे जो आज की वीडियो के अंदर मैंने लिया। अब ईमानदारी से मुझे बताइए कि आपका कितना स्कोर आज की वीडियो के अंदर हुआ है, ताकि पता चल सके आपका कितना स्कोर है। तो आपने कुल मिला के क्या बात देखी, रीट के एग्जाम के लिए अगर आपको बाल विकास पढ़ना है तो बाल विकास पढ़ने के लिए जो जो आपके चैप्टर है मोस्टली वो मैंने यूट्यूब पर अपलोड करे हुए हैं, वरना जो बुक आएगी उसमें आपको मिल ही जाएंगे, उसमें तो सभी सब्जेक्ट का आपका ए टू जेड मटेरियल मिलेगा और वो अपडेट करके आपको मिलेंगे, वो कंटेंट भी अपडेट करके आपको मिलेगा जो बुक आ रही है, और मैटर भी अपडेट करके आपको मिलेगा, ठीक है, पहले से ज्यादा अच्छा मिलेगा। तो आप लोग पुरानी वीडियो देखिए और जो बुक आ जाएगी उस, उसको तो आप देख लेना अच्छे तरीके से, ठीक है, 5 मई के आसपास आ जाएगी। इनसे आपका रीट की सारी समस्या मेरे ख्याल से कुछ नहीं बचेगी, आप लोग अच्छे नंबर से पास कर जाओगे। 30 में से अपना स्कोर बता दीजिए ताकि मुझे एक आइडिया लग जाए। हालांकि मैंने लेवल 2 के क्वेश्चन आज डिस्कस करे थे आप लोगों से, लेवल फर्स्ट के भी सेम ऐसे आते हैं, दोनों में ज्यादा अंतर नहीं होता रीट के एग्जाम में। जैसे सीटेट में देखने को मिल जाता है कभी कभी लेवल 2 का जो लेवल है वो हार्ड होता है लेवल फर्स्ट के मुकाबले, लेकिन लेवल सेकंड में ऐसा नहीं होते, यहाँ पर मोस्टली सेम होते हैं, ठीक है। तो बताइए आप लोगों का कितना स्कोर हुआ है 30 में से, और जो लोग नया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि रीट की अभी मैं आपकी और क्लास लेने वाला हूँ, कुछ नई नई चीजें अपडेट वाली क्लास भी आपकी लूंगा, ठीक है। और अगर टाइम मिल गया, कोई एग्जाम मुझे सामने नहीं दिखा, तो सारी चीज भी आपकी कराऊंगा जो जो मुझसे हो पाएगी, ठीक है, जितना टाइम मिलेगा। बताइए फ्रेंड्स आपका कितना स्कोर हुआ है, आपका मैं स्कोर चेक कर लेता हूं जी। 30 बाई 30, ठीक है, हम्म, ठीक ठीक। और पीयू चौधरी 23 नंबर आए 25 में से, ठीक है। एक के फोर्टी सेवन के 30, आज दोबारा एक के फोर्टी सेवन आ गया भाई। <laughs> ठीक है। सुषमा गुप्ता के, सुषमा गुप्ता के आए 26 में से 30, सुषमा गुप्ता ने उल्टा लिख दिया, ठीक। चलो, और किसके कितने नंबर आए? अमृता सूद के आए 30 में से 25, सुमन कुमार के 22 आए जी। सर आप परेशान मत हो, पहले जैसा पढ़ाओ, 15 आए है सर, आर शर्मा, ठीक है। हाँ हाँ देखो उसमें बहुत सहूलियत है यार, मुझे पता है उसमें क्या हो जाता है। अब जैसे मेरी जॉब भी होती है और भी काम होते हैं बहुत, तो मैं आया, जो मेरे पास मटेरियल होता है, अच्छा उसको टाइप करने में भी टाइम कम लगता है, इसमें टाइम बहुत लगता है पीपीटी बनाने में। आया, मटेरियल अच्छा खासा कलेक्ट हुआ, उसको टाइप जल्दी हो गया और पढ़ा भी जल्दी दिया, तो उसमें बहुत सहूलियत है मुझे। लेकिन दोनों चीज कंबाइंड रखूंगा, ये भी और वो भी, दोनों में सहूलियत रहेगी, ठीक है। वो मेरे ऊपर रहेगा। अगर मान लीजिए मुझे अच्छा खासा टाइम मिल रहा है तो स्मार्ट बोर्ड पर आया, कम टाइम मिलेगा तो लैपटॉप पर आके या सीधा टैब पर आके पढ़ा दिया, ठीक है। बस आपको कंटेंट मिलना चाहिए, कंटेंट वो आपको मिलना चाहिए जो आपके पेपर पास कराए, चाहे उसमें मैं दिखूं या ना दिखूं, ठीक है। कोई जिंदगी भर तो ऐसा नहीं है कि याद कर पाओगे, आप में से है बहुत ऐसे जो गवर्नमेंट जॉब लेने के बाद भी याद करते हैं। तो फिलहाल तो अभी तक यही तक रास्ता रखिए, ठीक।
तो मैं अपनी सहूलियत के हिसाब से कर लूंगा। और बताइए जी। रामचंद्र गौतम के 30 में से 28 आए हैं। लाइव क्लास 8 बजे होती है, बुक जल्दी मिल जाएगी, 5 मई के आसपास रीट की बुक मिल जाएगी। तब तक आप लोग और बुक के चक्कर में मेरे ख्याल से मत रहना, उसमें आपका मोस्टली कवर हो जाएगा, ठीक है। 300 मार्क का पेपर जो होगा ना वो मेन वाला होगा, रीट तो आपका सेम पचास, एक सौ पचास नंबर का होगा, ठीक है, 150 नंबर का होगा, इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इसमें तो आप बेफिक्र रहो, इसमें आप लोग टेंशन फ्री रहिए, आराम से अच्छे नंबर से पास हो जाओगे, ठीक है जी। रजनी के 27 आए और रमनीश यादव के 26 आए। डी ट्रिपल एस बी की कब से कराओगे? देखो डी ट्रिपल एस बी की अगर मैं बात बताऊं जयंत आपको, तो अभी कुछ कैलेंडर काफी डिले चल रहा है, ठीक है। तो अभी रीट का सामने पहले इसको करा देता हूं, अभी और किसी भी एग्जाम की जानकारी नहीं है, ठीक है। तो ठीक है, सुशील कुमार शर्मा 5 नंबर बताया इन्होंने, ईमानदारी से बताया, कोई बात नहीं। देखो अभी तो इतना टाइम है ना, आप इस 5 नंबर को इंक्रीज करके 30 नंबर तक भी ले जा सकते हो, तो कोई बात नहीं, ईमानदारी से बताओ, डॉक्टर से और टीचर से अपनी परेशानी छुपानी नहीं चाहिए, ठीक। तो आपका स्कोर बढ़िया हो जाएगा, डोंट वरी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं वीडियो को स्टॉप करता हूं। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आए तो वीडियो को आप लोग लाइक शेयर अपने आप कर दिया करो, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप पर जो इन्फॉर्मेशन होती है वो मैं डाल भी देता हूँ SACHIN ACADEMY के नाम से। बाकी रीट की बुक जो रहेगी वो आपको 5 मई के आसपास मिल जाएगी, जिससे आपका मोस्टली चीजें कवर हो जाएगी, ठीक है। तो रीट के लिए तो आप लोग बेफिक्र रहिए बिल्कुल, ठीक। चलिए फ्रेंड्स, अब मैं वीडियो को ये रुकता, रोकता हूं, कल मिलता हूं ठीक आपसे 8 बजे किसी दूसरे सब्जेक्ट के साथ, ईवीएस के साथ मिलूंगा या सोशल साइंस के साथ मिलूंगा। Thank you.